चार डॉक्यूमेंट मैंने लगाए हैं इस पर, हाँ? थोड़ा सा डिफरेंटली समझेंगे, मतलब it's what you have been doing, मतलब बजट हम जैसे करते हैं उसका एक मेथड है ना, और एक बजट का प्रॉपरली हम निकाल लें बेनिफिट तो बेटर है। बजट अपने आप में देखिए डॉक्यूमेंट है जो आपको मेंस में, मतलब मेरा एस्टिमेट ये है कि अराउंड 5 टू 10 मार्क्स एक्स्ट्रा दे सकता है आपको। आवाज़ नहीं आ रही क्या? आवाज़ आ रही है? Am I audible? I am audible to all? एक बार यस कर दो। गुड मॉर्निंग। मैं सुन रहा हूँ, ये स्यापा ही है यार। आप ठीक है, चलो माइक बंद कर लो अपना। यार लेक्चर क्या है, इधर देखो उधर देखो इधर देखो, पता नहीं क्या क्या देखो, फिर ये चैट पे भी देखो, ये देखो, अब ये बंद कराओ पहले माइक कर लो भाई बंद माइक। घर में कुछ मर्जी करते रहो, बैठ के लेक्चर सुनते रहो, हम ऐसे बोल रहे हैं। <laughs> मतलब ड्रामा ही हो गया, इट्स वेरी अच्छा भी है, बट ये है कि अब खबरदार किसी ने माइक ऑन किया और सिर्फ पूछ के, मतलब जब क्वेश्चन पूछना है तभी ऑन करना है और फिर बंद कर लेना है। ये टेक्नोलॉजिकल वो है, ये प्रॉब्लम है अभी भी। चलिए जरा let us first of all see the four documents which have been created, right. First thing is, ये एक प्रोग्राम्स एंड इंस्टीट्यूशंस का ब्रीफ मैंने बनाया है जिसमें बजट के अंदर जितने भी प्रोग्राम मेंशन्ड हैं और जो भी इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर मेंशन्ड है वो हमने अलग निकाल लिया। Now see, you have to do this thing from a third eye angle. जैसे यहाँ पे वो प्रोग्राम के अंदर वो चीज़ें मेंशन्ड है विच आर, एक मिनट माइक ऑन ऑफ कर लो भी अपना। All those things are mentioned जो बजट के अंदर मेंशन्ड है। But see, will discuss the purpose of doing budget, but ये सारे प्रोग्राम्स जो हैं ये सारे ऐसे लिंक्ड हैं, निकाल लिए हैं उसमें से, तो सो दैट यू कैन एक, एक बार में गो थ्रू कर सको आप। Then there are various institutions, जो भी इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर बना है, चाहे वो फंड है कोई, चाहे मिशन क्रिएटेड है, राइट, जो भी एक इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर में चेंजेस लाने की कोशिश की जा रही है, that those things have been again been summarized separately, right. और this document has been created specifically for the direct question. अगर ये सीधा डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में क्या चेंज आया या ये इंस्टीट्यूशन क्रिएट हुआ है, इसका पर्पस क्या है, राइट। तो this is one purpose of creating this document that you can get a direct question on this, जो बहुत ही कम पूछा जाता है।
isn't it, जो बहुत ही कम पूछा जाता है, right. This is one document. Second is, uh, this the conventional document, the budget in brief, जिसमें आप सेक्टर वाइज आपकी जो सारी, uh, है कि क्या इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए है या क्या एग्रीकल्चर के लिए, क्या चीज़ों के लिए, तो जो नॉर्मली हम करते हैं, this is a normal thing which is always done, है ना, यही होता है ना। तो आठ नौ पेज का ये सिनॉप्सिस है, इसके अंदर सारा ये, अ, क्लियर कट आपको जो चाहिए वो दिया हुआ है। This is one thing. Third is the budget in brief. ये थोड़ा सा एक हाईलाइट पॉइंट्स है, है ना, सप्तऋषि देख लो एक बार, फिर मैं आगे मैं I will start the lecture then. Then ये इंक्लूसिव डेवलपमेंट, दो चार पाँच तो लेक्चर सुन चुके होंगे बजट के अब तक को, ऐसे छोड़ रहे हैं, हैं बीस तो सुनी तो बहुत ही अच्छा है, अगर दस काम, दस काम करते हुए नहीं सुनी तो, इजंट इट, कि उधर यूट्यूब खुला है, उधर ये खुला है, साथ में स्पीच सुन रहे हैं, है ना। तो ये सारी, ए, इन, ये इन, अ, पिक्टोरियल फॉर्म है ये, ठीक है। एक हमारे मित्र ने बनाया है, तो मैंने नहीं बनाया ये, बट इट्स गुड। पाँच सात पेज का है ये, तो ये भी आपके बहुत काम आ सकता है। ये फाइनेंशियल सेक्टर, फिस्कल मैनेजमेंट में क्या है, फिर ये टैक्स प्रपोजल्स हैं, है ना, फिर ये आपका डायरेक्ट टैक्स प्रपोजल्स हैं, simplifying the tax structure, rupee कहाँ से आता है, है ना, स्पेसिफिक मिनिस्ट्रीज को क्या एलोकेशंस हैं, थोड़ी सी ये निकाल के असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में क्वेश्चन आ जाएगा। देन मेजर स्कीम्स को एलोकेशन क्या बढ़ाई है, और total receipts and expenditure thing क्या है, राइट। हाँ हाँ, जस्ट वो हम देखते हैं आगे कैसे इसको, ये तो जस्ट एक दे दिया, अच्छी चीज़ है। ये हो गया दूसरा। तीसरा, last is my presentation. Presentation in the sense ये वाली, ठीक है। कि, uh, whenever we do budget, whenever we prepare budget, तो हम what we do is that, uh, firstly some people listen to the budget speech, right? What is the purpose of listening to the budget speech, है ना? What is the purpose of listening to the budget? क्या हुआ? ठीक है, पर्पस ये होता है कि जब आप, हम जब स्पीच सुनते हैं तो हम क्या करते हैं, जैसे फाइनेंस मिनिस्टर स्पीकिंग, तो जो बोल रहे हैं हमारे दिमाग में साथ साथ में कोरिलेशन वो बनते रहते हैं, right. Suppose she is talking of inclusive development, ठीक है ना, तो हम सोचेंगे इंक्लूसिव ग्रोथ की बात क्यों नहीं की, why not the term inclusive growth has been used, why development, right? Right. Suppose then उन्होंने जुमला फेंका कि economic empowerment and inclusive development, तो हम पूछते हैं यार साला इकोनॉमिक एम्पावरमेंट की बात ही क्यों करी है, there is political empowerment, social empowerment. तो हम कहते हैं बजट है भाई, then it's justified that it is economic empowerment की बात हो रही है, बट इंक्लूसिव डेवलपमेंट का कंसेप्ट उससे बहुत आगे। तो when you listen to the budget speech, फ़ायदा तब है सुनने का when you keep on developing such correlations in your brain कि इंडिया एट 100 की बात हो रही है, उसमें क्या प्रायोरिटी है, या एक इंक्लूसिव डेवलपमेंट के अंदर क्या इंक्लूड करा जा रहा है यहाँ पे, राइट। अदरवाइज इंक्लूसिव डेवलपमेंट या इंक्लूसिव ग्रोथ की अगर मैं बात करूँ then I can include everything, कुछ भी मैं इंक्लूड कर सकता हूँ, but every government decides its own priorities कि इंक्लूसिव डेवलपमेंट में हमने ये लेना है, taking into account the local conditions. For example American government अगर इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात करेगी तो वो डिफरेंटली करेगी, हम डिफरेंटली करेंगे। आज से 30 साल पहले हम डिफरेंटली करते थे, आज हम डिफरेंटली करते हैं। It's a very relative concept in terms of time and space. तो one one strategy of preparing the budget is to listen the budget speech, but that is the purpose of budget speech. ठीक है। सेकेंडली, तो जिन्होंने इकोनॉमी नहीं पढ़ी या जिन्होंने अभी इकोनॉमिक एनालिसिस कोई ब्रेन में नहीं किया, उनके लिए बजट स्पीच सुनना बेकार है। वो तो बजट स्पीच सुन लो, चाहे एक 9 पेज का डॉक्यूमेंट पढ़ लो, 10 पेज का, बात एक ही है, उसके आगे आपके पहले कुछ पढ़ना नहीं। ठीक है बात। तो second strategy of preparing the budget is, जैसे कॉमन मैक्सिमम स्टूडेंट करते हैं कि एक बजट सिनॉप्सिस ले लिया, उसको याद कर लिया, राइट। उसमें याद क्या करते हैं कि डिफरेंट सेक्टर्स हैं आपके, there are different sectors, different areas हैं या सेक्टर्स कह लीजिए, एरियाज कह लीजिए, उसमें बजट के क्या-क्या प्रपोजल्स हैं, है ना। यही करते हैं हम, डिफरेंट प्रपोजल्स बजट के, be it agriculture, be it industry, be it startups, be it vulnerable sections, be it, uh, cooperative sector, be it financial system, right, be it fiscal system, है ना। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट मिनिस्ट्रीज हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, उसके अंदर बजट के अंदर क्या चेंजेस आए, we always focus on that. That is what all lectures focus at mostly. यार ये आपका चेंजेस आए हैं in terms of change, isn't it, in terms of change कि हाँ ये बजट के अंदर चेंज आए। In the process of doing that change you learn things also, ये भी स्कीम्स हैं भाई, ये भी चीज़ें हैं। This is the second common thing which is done.
But actually that is not the whole purpose of doing budget. If I examine the last seven years, तो सेवन ईयर्स में से अगर मैं देखूं तो डायरेक्ट बजट पे क्वेश्चन हो सकता है एक साल आया हो कोई कि सीधा कि in the budget of this, in this year's budget ये ये क्या हुआ है, ऐसा क्वेश्चन पेपर में आता है नहीं आता है, है ना। तो सारे लेक्चर आप हम अटेंड करे जा रहे हैं, पहले जा रहे हैं लेक्चर की भाई ये चेंज आया एग्रीकल्चर में, ये कर दिया कोऑपरेटिव में, वो कर देंगे ना, वो कर देना है, ये कर देना है। उसका पर्पस क्या है? We have to see those lectures और listen to those lectures in a right spirit. Question is not going to come directly. अगर एक आ भी गया तो कोई तूफान नहीं मच गया। मेंस में कोई ऐसा क्वेश्चन आया आज तक लास्ट सात सालों में कि अगर ये पूछा हो कि इस बजट को एनालाइज करो या इस बजट को क्रिटिकली एग्जामिन करो, कोई क्वेश्चन आया अभी तक मेंस में? नहीं आया। तो मैं क्यों करवा रहा हूँ? ना डायरेक्ट क्वेश्चन प्रीलिम में आया, ना मेंस में क्वेश्चन आया, तो मैं करवा क्यों रहा हूँ? या इतना लोग हजारों लेक्चर अब तक बन चुके हैं within one day, and then why why you are doing, why you are wasting your precious time? So it is very important to understand what is the right perspective of understanding budget in order to save your time and energy and to prepare in the right direction, है ना, ताकि हम इस बजट को जो हमने अपना टाइम लगाएं, we are able to take best benefit of that time. ऐसा नहीं है कि रट्टा मार के छोड़ दिया, उसको आता कुछ है नहीं और क्वेश्चन पेपर में नहीं आना। Nobody is going to ask you this question कि भाई मेंस में कि what are the budget proposals for the development of cooperative sector, कोई नहीं पूछ सकते, नो, कोई नहीं पूछता ऐसे क्वेश्चन। बहुत साल हो गए आए नहीं, हमारे टाइम पे भी नहीं आते थे ऐसे क्वेश्चन। हमारे वक्त पे ऐसा है कि बजट में से डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार आ जाते थे कि इन दिस ईयर्स बजट क्या चेंज आया है, वन फिफ्टी क्वेश्चन होते थे उस वक्त। उसी का एक मोमेंटो बना हुआ है कि हाँ बजट तैयार करना है, बजट पे क्वेश्चन आएगा। लेकिन आज सात सालों में डायरेक्ट बजट पे क्वेश्चन कोई नहीं आया। क्लियर होगी माइंड अब कि हम क्यों कर रहे हैं, ठीक है ना। मेरे, मेरी गरज से तो आप बजट को हाथ भी नहीं लगाओ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता पेपर के प्रीलिम के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन I have to do it, right? I have to learn things from the budget which may come in the prelim exam. It's not about कि यही आ जाएगा। अगर हम वहीं तक अपने आप को सीमित रखेंगे तो बेकार है बजट पढ़ना, बजट बेकार है बिल्कुल बजट पढ़ना। तो मैं आपको क्लियरली बताऊंगा कि कौन कौन सी चीज़ें आपको पढ़नी है, नॉट कि ये बजट में कोई प्रोविजन है, बट बिकॉज क्वेश्चन इस पे पेपर में आ सकता है, because it is mentioned in the budget, that we call it indirect things. तो तीन पर्पसेज से हम बजट पढ़ते हैं। First is we are expecting some direct question.
It is the increasing order of importance. First is I am expecting some direct question on budget which is least probable, लेकिन लीस्ट है, नॉट प्रोबेबल नहीं है, या नॉट विल नॉट कम नहीं है, आ सकता है एक आधा क्वेश्चन, तो मुझे करने में हर्ज भी क्या है, वैसे भी पढ़ना ही है मैंने। But first thing is I am visualising some sort of direct question from the budget. तो अगर डायरेक्ट क्वेश्चन पेपर में आएगा तो क्या आएगा? डायरेक्ट क्वेश्चन बिल्कुल आएगा अगर, तो वही आएगा कि भाई ठीक है ये कोऑपरेटिव सेक्टर है, following changes are envisaged in the budget, in this year's budget, suppose 1 2 3, 1 and 2, 1 2 3, 1 2 3 4। But इसके लिए एक्सेसिवली सेंटी होने की जरूरत नहीं है। मैंने देखा है बच्चे पहले जा रहे हैं उसको रट्टे मारी जा रहे हैं कि भाई ऐसा क्वेश्चन आएगा, कब आया, और आपका पेपर होना है मई एंड में, और बजट आ गया फरवरी में, है ना, तो कितने महीने हो गए, तब तक बजट भी भूली बिसरी बातें बन जाता है, उसके बीच में 4 महीने में बहुत कुछ हो जाता है, है ना, बजट तो पुरानी बात हो जाती है। तो ऐसा नहीं है कि आप हर प्रोविजन रट्टा मारने बैठ जाएं कि फाइनेंशियल सिस्टम के लिए ये किया और रट्टा मार रहे हैं इसके, कोऑपरेटिव के लिए ये टैक्स चेंजेस करे, ये कोऑपरेटिव्स को एग्जाम्पशन दे दी, ये दे दिया, 15% कर दिया, ये कर दिया, वो लगे रट्टा मारने। एग्रीकल्चर क्रेडिट के लिए ये कर दिया, हाउसिंग के लिए ये 4 चीज़ें कर दी, क्या फ़ायदा, why to wasting your time, है ना। तो direct questions are least probable, they have to be just read, revised, nothing else. Next is indirect question. अब these are on the basis of additional information which can be drawn from specific words, concepts, programs, institutions mentioned in the budget. कि अगर सपोज क्वेश्चन क्या गवर्नमेंट ने इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए किया है वो ना आए, कॉन्सेप्ट पे आ जाए कि इंक्लूसिव डेवलपमेंट इंक्लूड्स 1 2 3, हम्म, ये आ जाए, या concept of economic development includes number 1 including the whole population, including various regions, including various sectors. Choices are 1 and 2, 1 2 3, है ना, और 1 ओनली। क्या है कंसेप्ट इंक्लूसिव डेवलपमेंट का, है ना, ये क्वेश्चन आ जाए। अब ये क्वेश्चन आपके बजट में मेंशन तो नहीं है, लेकिन कॉन्सेप्ट के ऊपर है। ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट। वैसे ही कोई जो 15-20 योजनाएँ इसमें बजट में मेंशन है उस पर क्वेश्चन, जो बजट में है उस, उस पर क्वेश्चन स्टैटिक उस प्रोग्राम पे आ सकता है कि वो प्रोग्राम का पर्पस क्या है, कब लॉन्च किया गया था, सेंटर स्टेट शेयर क्या है और क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं उस प्रोग्राम के, उस प्रोग्राम पे क्वेश्चन आ सकता है। लेकिन जो इस बजट में क्या चेंज किया है वो शायद ना भी पूछें, लेकिन फिर भी उस प्रोग्राम से पूछ सकते हैं। तभी मैंने वो सारे प्रोग्राम अलग से निकाले, तभी मैंने अलग से वो इंस्टीट्यूशंस निकाले हैं कि आप इनको जब भी आप अपनी रिवीजन करें, सब कर रखे होंगे आपने, है ना, सब कर रखे होंगे प्रोग्राम, लेकिन वो प्रायोरिटी पे वो 15-16 प्रोग्राम हमने जरूर करने हैं, क्योंकि प्रधान ये जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उसने तो प्रोग्राम्स की लाइन ही लगा दी ना। उसने ये नहीं सोचा बेचारे बच्चे हैं, सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, कहाँ मरेंगे ये, तो हर दूसरे दिन प्रोग्राम लॉन्च कर देते हैं। सैकड़ों तो स्कीम्स ही हैं, सैकड़ों मिशंस हैं, ये समझ नहीं आता कौन सी स्कीम है, कौन सी मिशन है, कौन सा प्रोजेक्ट है, कौन सा इनिशिएटिव है। नहीं तो क्या जाता है, एक पर्चा करना हमारे को मौत पड़ जाती है कि तैयार करना पेपर में क्वेश्चन आ जाएगा, <laughs> इजंट इट? तो लेकिन फिर भी उसके अंदर से हमें प्लेथोरा ऑफ स्कीम्स के अंदर से हमें अपनी प्रायोरिटी ड्रॉ करनी पड़ती है। तो प्रायोरिटी ऐसी चीज़ों से ही आती है कि भाई बजट में मेंशनड है स्कीम्स, इकोनॉमिक सर्वे में है या न्यूज़ में है, और कोई जरिया नहीं है इसका कि कौन सा क्वेश्चन पूछ लें, क्योंकि I have done in depth analysis of last 7 years. ऐसी स्कीम पे भी क्वेश्चन पूछा हुआ है जो लीस्ट टॉक्ड अबाउट थी, यार इसका मैं तो ऐसी स्कीम तो हज़ारों हो जाएंगी फिर यार अगर मैं करने बैठ गया तो। और ऐसी स्कीम से भी क्वेश्चन आया जो बड़ा एविडेंट है, मनरेगा पे भी आया हुआ है जो करनी है, और लेकिन ऐसी फोर टीयर स्कीम पे भी आया हुआ है जो हम कभी करते नहीं। तो ये तो इतना रिस्क लेके चलना पड़ता है। That is what preparation is. When you make a judgement कि मैंने इतना करना है इतना नहीं करना, आ गया तो कोई बात नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं सारे प्रोग्राम से रटने बैठ जाऊंगा हज़ारों। ठीक है, indirect questions. And third purpose and the most important purpose is value addition in your mains examination. अगर आपकी इकोनॉमी में 10 क्वेश्चन आते हैं मेंस के, तो कोई भी ऐसा क्वेश्चन मैं इतना इंश्योर कर सकता हूं कि आप हर क्वेश्चन के अंदर इन दिस ईयर्स बजट ये किया गया था, आप डाल सकते हो। वो एक लाइन आपको एक नंबर तो एक्स्ट्रा देगी देगी पक्का, जो क्रॉस रेफरेंस आपने दिया है, चाहे वो क्वेश्चन फिर पॉपुलेशन पे आ जाए, सॉरी जो वो क्वेश्चन पॉवर्टी पे आ जाए, वो क्वेश्चन एम्प्लॉयमेंट पे आ जाए, वो क्वेश्चन एजुकेशन, हाउसिंग, है ना, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, स्टार्टअप, डिजिटल, कुछ पे भी आ जाए, you can always always and always you can use some reference of budget in your mains examination. So whenever you are preparing budget now, they have to be prepared primarily from these three angles and not to stress much on this. जहाँ एक्सेसिव डिटेल लगती है आपको कि यार ये तो बहुत ज़्यादा है, छोड़ दो उसको, नहीं आता क्वेश्चन, आ जाएगा तेल नहीं गया, बाहर में गया। माइंड फ्रेश रखना है मैंने, मैं वहाँ पे चॉइसेस एलिमिनेट करके आंसर लिख सकूँ, इतना माइंड को क्लॉग ना कर लूँ अपना कि मेरा दिमाग सोच ही ना पाए वहाँ पे, और बेसिक क्वेश्चन मैं गलत करके आ जाऊँ जो मैं ठीक कर सकता था, because my mind is clogged, I am not able to do it.
है ना। जो डिजर्विंग बच्चे होते हैं, देखिए इतना समझ लीजिए, जो बहुत डिजर्विंग बच्चे होते हैं, जो बनने वाले होते हैं, है ना, उसमें से दस में से आठ बच्चे इसलिए रहते हैं because they over prepare, not because they under prepare, है ना। तो ओवर प्रिपेयर नहीं करना बजट को, उतना करना जितना हमें चाहिए। मोटी मोटी बात, एक एक लाइन जो मैं डाल सकूं कहीं पे भी। अगर एग्रीकल्चर है तो ये नहीं है मैं सारे एग्रीकल्चर के तेल लगा दूं, ग्यारह मतलब बारह पंद्रह पॉइंट निकाल के रट्टा मारने लग जाऊँ यार। आपके अंदर करेक्टर होना चाहिए कि हाँ ये चार पांच चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। UPSC is looking for that character in you, you have that character. आप घोड़े हो, गधे हो या बंदर हो? गधे का कुछ फर्क नहीं पड़ता। बंदर अपना बंदर क्या इमिटेट करता है, बस उसने कर लिया मैं भी कर लूँ। और एक घोड़ा ही होता है जो कहता नहीं मैं तो यही करूँगा, मैं तो इधर ही जाऊँगा। तो आप सोच लो आप किस कैटेगरी के एस्पिरेंट हो, आप बंदर हो, आप गधे हो या घोड़े हो, क्या बनना है आपको? टॉप हंड्रेड में तो घोड़े बन के आओगे आप, है ना। तो वो करेक्टर रखना अपना कि यार ये ठीक है, अब धोखा कोई बात नहीं, नहीं आता नहीं आया, पर उतना तो कंप्लीट तो किया मैंने। चले अब देखिए छोटी सी एक बात है कि रिवाइज एस्टिमेट्स और जो बजट है, बजट की फाउंडेशन जो है सारी वो है, जो बजट की बेसिक सारी फाउंडेशन है कि पैसा कहाँ से आ रहा है और कहाँ जा रहा है, है ना। यही है बजट, और क्या है, it's a statement of annual financial statement है ये, कि पैसा यहाँ से आ रहा है और यहाँ खर्च करना हमने। बजट के अंदर क्या होता है, यहाँ से पैसा आएगा, एस्टिमेट्स होते हैं सारे, और यहाँ हम खर्च करेंगे, यहाँ यहाँ से आएगा और यहाँ यहाँ खर्च करेंगे। अल्टीमेटली बजट इससे परे कुछ नहीं है, इससे परे मोटी मोटी कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये लास्ट ईयर के रिवाइज स्टेटमेंट एस्टिमेट्स हैं, इतना एस्टिमेट किया था और इतना अचीव किया, ठीक है। वो आप करते हैं। ये पीपीटी भी आपके मैंने अटैच कर दी है। मैं टाइम कहाँ लगाऊंगा जहाँ मुझे लगाना है, ठीक है ना। ये तो आप रटा, आप कोई और भी लेक्चर सुन लें, वहाँ पे वो आपको फिगर्स रटवा देंगे, I don't mind, कोई और लेक्चर भी सुन लें आप अगर आपको ज़रूरत है तो। अदरवाइज तो इसका प्रिंट आउट निकालें, अंडरलाइन करें। इंटेलिजेंट बच्चा तो यही करेगा, why should I waste time one hour जो मेरा आधे घंटे में काम हो रहा है। अगर मेरा फिस्कल डेफिसिट है तो अगले साल के लिए फाइव पॉइंट नाइन टारगेटेड है, है ना, और दो हज़ार चौबीस पच्चीस पच्चीस तक या चौबीस तक चार के अंडर आ जाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद लास्ट ईयर का था वो सिक्स पॉइंट फोर है, सिक्स पॉइंट फोर है या सिक्स है, सिक्स पॉइंट फोर, बस ये है। ये पूछ सकते हैं क्वेश्चन पेपर में, अगर आ जाए तो, आता नहीं वैसे, लेकिन हमें पता होना चाहिए।
उसी तरह से जो बजट एस्टिमेट्स हैं अगले साल के तेईस चौबीस के, वो ये है। फाउंडेशन तो बेसिकली बजट की यही है कि पैसा यहाँ से आता है यहाँ जाता है। तो जो दूसरा डॉक्यूमेंट मैंने आपको दिया है उसके अंदर पिक्टोरियल फॉर्म में दिखाया है एक एक चीज़ का कि कहाँ कहाँ से पैसा आने की अंदेशा है, इतने पैसे यहाँ से, तो वो असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर में पूछा जा सकता है कि पैसा सबसे ज़्यादा कहाँ से आ रहा है, उससे कम, उससे कम, उससे कम, उससे कम। ये क्वेश्चन प्रॉबेबल है। और पैसा खर्च कहाँ किया जा रहा है, ये एरियाज हैं, असेंडिंग ऑर्डर में करो, डिसेंडिंग ऑर्डर। अब सारी दुनिया हमने कर दी, ये नहीं किया तो क्या किया, क्योंकि यही तो क्वेश्चन आ सकता है, ये क्वेश्चन तो आ ही सकता है कभी भी, ये क्वेश्चन तो कभी भी टपक पड़ सकता है, राइट। और अगर टैक्स रिफॉर्म्स पे क्वेश्चन आ गया, टैक्स पे आ गया, मैं लिख दूंगा कि यार इस बजट के अंदर इस पे मैक्सिमम था, चिपका दूंगा। मैं ध्यान से सुनिए मेरी बातें, मैं बीच बीच में रेफरेंस दे रहा हूँ कैसे मेंस में चीज़ें आप यूज़ करोगे और प्री में क्या आ सकता है, ठीक है ना, राइट। तो क्या अभी तक हमने सीखा, एक तो डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट है या वैल्यू एडिशन मेंस। तो बजट जब डॉक्यूमेंट आप पढ़ोगे या जो ये डॉक्यूमेंट्स मैंने लगाए हैं ये पढ़ोगे, आप उसी एंगल से पढ़ोगे कि जो ये तीन चीज़ें मेरी कंप्लीट हो रही हैं, ठीक है ना। अब देखिए जो बजट आपका इस साल जो बजट स्टार्ट हुआ है उसका बेसिकली स्ट्रक्चर क्या था। Need to understand the structure. Structure is firstly the vision at 1000, एक ब्रॉड आउटलाइन ले डाउन की गई कि ये हमारा विजन है, ठीक है ना। जो है वो तो थ्योरेटिकल है, ठीक है, तो हर गवर्नमेंट यही कहेगी, है ना, देख लेंगे हम क्या कहा है, है ना। फिर गवर्नमेंट ने अपनी जो है एक ब्रॉड विजन सेट किया कि इस इंडिया एट 100 को अचीव करने के लिए ये मेरा विजन है। वो हम क्रिटिकली एनालाइज करेंगे कि क्या है ये विजन, कुछ भी नहीं है। उसके लिए ये चार स्ट्रेटजीज हैं, उन्होंने लिख दिया 1 2 3 4, है ना, ध्यान से समझना इसको, है ना, चार स्ट्रेटजीज लिख दी। उसके बाद उन्होंने कह दिया कि ये सारा कुछ करने के लिए ये हमारी सात प्रायोरिटीज है, these are our 7 priorities, है ना, सात प्रायोरिटीज है, 1 2 3 4। ये आपने बजट सुना होगा, थोड़ा बहुत पढ़ा होगा कि सात प्रायोरिटीज है। और सात प्रायोरिटीज के अंदर क्या क्या इनिशिएटिव हमने प्रपोज किए वो उन्होंने लिख दिए, ठीक है ना। ये सातों प्रायोरिटीज बताने के बाद पांचवा आ गया आपका जो स्पेसिफिक पार्ट भी आ गया आपकी स्पीच का, जिसमें आपके सारे टैक्स डायरेक्ट और indirect tax incentive sector wise changes जो हैं वो लिस्ट डाउन हैं, ठीक है। चाहे वो इनडायरेक्ट टैक्सेस में जीएसटी में, जीएसटी में तो मोटा से बात क्या है, अदरवाइज जीएसटी काउंसिल करेगी। चाहे वो डायरेक्ट टैक्सेस में इनकम टैक्स में चेंजेस हैं, इनडायरेक्ट टैक्स में कस्टम ड्यूटी में चेंजेस हैं, है ना, तो वो सारी चेंजेस पार्ट बी में आपकी आ गई। तो अल्टीमेटली देखा जाए तो मोटा मोटा बजट आपका ये चार या पांच पार्ट्स में स्पीच डिवाइडेड थी।
ठीक है ना। तो अब हमें एक, how we have to understand this, how we have to understand this. देखिए इसमें basically when you see all these things you ultimately identify, दो चीज़ें आप आइडेंटिफाई करते हो, राइट, कि हमारा जो नेक्स्ट वन ईयर का व्हाट इज द विजन, क्या डायरेक्शन गवर्नमेंट लेके चल रही है, क्या, या फिर नेक्स्ट फाइव इयर्स का क्या लेके चल रही है, मतलब नेक्स्ट टर्म का चौबीस से लेके उनतीस तक का, कि अगर गवर्नमेंट सोच रही है कि मैं आऊँगी तो चौबीस से लेके उनतीस तक का विजन है इसमें कुछ, या एक ला-, अगले साल का विजन क्या है, चौबीस से उनतीस का विजन क्या है, या फिर पच्चीस साल का विजन क्या है, ट्वेंटी फाइव ईयर्स का विजन क्या है, है ना, या फिर फिफ्टी ईयर्स का विजन क्या है, क्या फिफ्टी ईयर्स का भी है कुछ इसके अंदर कि दो हज़ार सत्तर तक कुछ हमें अचीव करना है, या दो हज़ार पचास तक हमें ये अचीव करना है, या दो हज़ार तीस तक हमें अचीव करना है। जब गवर्नमेंट कह रही है दो हज़ार तीस तक हमें अचीव करना है ये, तो मतलब नेक्स्ट गवर्नमेंट हमारी आएगी, या हम अगर हमारी आ गई तो हम अचीव करेंगे। दो हज़ार पचास तक है कि फिर तो बीजेपी का साम्राज्य हो गया, फिर हम कहेंगे डायनेस्टी, बीजेपी डायनेस्टी, जैसे मुगलों का राज होता था फिर बीजेपी का राज हो गया अगर इतनी लंबी चल पड़ी तो। <laughs> अगर दो हज़ार सत्तर तक का भी लगा ले फिर तो, फिर तो और ही कुछ हो जाएगा, तो मैं ना ही बोलूँ तो अच्छा है। <laughs> तो मतलब जब भी आप बजट देखते हैं, जब हम बजट अगर पढ़ेंगे या सुनेंगे तो हम थोड़ा सा ये देखेंगे कि कहाँ तक जा रहे हैं ये, राइट। तो बजट के अंदर जो इस साल अच्छी बात मुझे जो लगी वो यही लगी कि विजन्स बहुत हैं इसके अंदर, we have to see those visions, है ना, we have to see those visions, we have to see those visions and see the direction of change the government is visualizing. वो बज-, गवर्नमेंट चाहे कोई भी हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, फलाना हो, ढिमाका हो, हमें क्या लेना। Budget is the annual financial statement of Indian state कह लो आप, ठीक है ना। तो वो एंगल से अगर आप इसको देख सकते हो, लिखते जाओ साथ साथ में, ये, ये चीज़ें काम आएंगी आपकी जब पढ़, पढ़ोगे, आपको ये चीज़ें याद आएंगी और यही पेपर में काम आएंगी। The vision for one year, vision for next five years, vision for twenty five years, vision for fifty years, है ना। तो ये बेसिकली जब आप पढ़ोगे या कुछ भी सुनोगे तो एक माइंड में आपकी कैटेगराइजेशन बनती चली जाएगी, बनती चली जाएगी आपके दिमाग कैटेगराइजेशन बनती चली जाएगी आपके दिमाग। तो ये ब्रॉड एक, तो जो बजट, जब whenever we say budget, budget is definitely a statement which, uh, projects or which estimates the receipts and expenditure of the government in coming one year. But by do, in doing so, the government also outlines its agenda of development.
Budget also outlines the agenda of development. कि गवर्नमेंट का एजेंडा क्या है डेवलपमेंट का, वो भी हमें बजट से निकलता है। पैसा यहाँ से आ रहा है, यहाँ जा रहा है, वो एक फैक्चुअल चीज़ है, वो एक मैटर ऑफ फैक्ट्स है। बट पैसा लेना और पैसा खर्च करना, ये कहाँ कर रहे हो आप, उसकी जो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट है, that qualitative aspect is outlining the agenda of the government with respect to the development of the economy in specific and society in general, right? तो वो एक एजेंडा आउटलाइन करता है। तो जब भी आप बजट करें तो थोड़ा सा उस एजेंडे को हमें पकड़ने की कोशिश करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले एक बात है, गवर्नमेंट हैज मेंशन्ड कि व्हाट यू से अपना अकम्प्लिशमेंट मेंशन किए हैं, that is a sort of analysis कह लीजिए आप, पॉजिटिव सेंस में, नेगेटिव सेंस में उसको पॉलिटिकल एजेंडा कह लीजिए, है ना। हमारे लिए क्या है, हमारे लिए वो एक डाटा है। For us it is a data, for us it's not something it political or anything. I can use these things in variety of my answers. For example, accomplishment में ग्लोबली हमारा एक ग्लोबल लेवल पे we have, uh, raised in stature due to, लिखते जाना साथ साथ में ना, इसको लिखते जाओ, पेन चलाते जाओ, कुछ कुछ लिखते जाओ, ये बहुत आपको हेल्प करेगा और यही काम आएगा जो लिखोगे आप। एट द ग्लोबल लेवल अगर हम देखें तो वर्ल्ड क्लास पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ये आधार का हमारा बड़ा अकम्प्लिश्ड है ग्लोबल लेवल पे, कोविन में जो हमने काम किया है एंड यूपीआई के अंदर, है ना। तो ये तीन चीज़ें मेंशन करी है उन्होंने शुरू में ही, ये तीन चीज़ों के लिए ग्लोबली हमारा स्टेचर काफ़ी बड़ा है जो पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के, अ, कंटेक्स्ट में है। क्या क्या मेंशन किया, आधार जो हमने इतना मैसिव स्केल पे आधार इंप्लीमेंट किया है, देन हमने जो मैसिव स्केल पे वैक्सीनेशन करी है, जो कोविड के अंदर हमारे एफर्ट्स नेशनली और इंटरनेशनली रहे हैं, और थर्ड यूपीआई, यूपीआई तो है ही, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ये मतलब ग्लोबली इसकी प्रेज हो रही है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अकम्प्लिश करी है, बड़ी बड़ी कंट्रीज नहीं कर पाई है, राइट। देन इसके अलावा speech has started with the proactive role of government in various areas like climate related goals, then mission life, then national hydrogen mission. ये बेसिकली मोस्टली जो सस्टेनेबिलिटी के एंगल में है, in the context of sustainability जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एफर्ट्स हैं वो ग्लोबल लेवल पे अपना इंडिया अपना स्टेचर बनाने के लिए, बिकॉज ग्लोबली अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात हो रही है, right? At various forums, at various meetings, you can boast of your achievement in terms of sustainability कि आपने इतना अचीव किया। And developing countries have always been criticized, they are anti-sustainability because of their immediate needs. And developed countries have been always boasting of, uh, the efforts they have made for sustainability, although they may not have. Actually, they are responsible for destroying the climate, and but whatever it may be, the earth belongs to all, isn't it? अब हम ये कह के गुजारा नहीं कर सकते, हमें समझ आ गई है सबको ये कि डेवलप कंट्रीज ने ये एनवायरनमेंट खराब किया है, ठीक है, किया, कर दिया, लेकिन रहना तो हमें यही है।
रहना तो हमें यही है। अगर 10-15 और प्लैनेट्स होते आसपास जहाँ पे हम जाके बस सकते तो बात अलग थी कि इंडिया ने एक हथिया लिया कि चला दी पॉपुलेशन वहाँ शिफ्ट कर दी, ऐसा तो है नहीं है। तो रहना हमें यही है and all the countries in the world have accepted this thing, है ना। तो sustainable goals are basically indicator of that acceptance कि नहीं, हम सबको इस तरह डायरेक्शन में अब जाना है अगर हमें इस अर्थ को बचाना है। तो इस बात की गहराई को आप समझो कि नाउ वी एक्सेप्टेड। आज इंटरनेशनल फोरम में ऐसी एलिगेशंस जो 25-30 साल पहले होती थी आजकल नहीं होती। इंडिया हर फॉर्म में कहता था कि you are responsible for destroying the climate, so you should pay for it. तो चाइना भी यही कहता था एक टाइम पे, बट नाउ अब नहीं कहते, because now both the countries are aspiring to be coming under the league of developed countries and both are representing a huge population in the world. So now we are fully committed to the sustain, goal of sustainability, and that goal of sustainability echoes throughout the budget. हाँ जी, that goal of sustainability echoes throughout the budget. चाहे वो ग्रीन ग्रोथ के कंटेक्स्ट में हो, ग्रीन मोबिलिटी के कंटेक्स्ट में हो, है ना, ग्रीन बिल्डिंग के कंटेक्स्ट में हो, वेरियस ग्रीन्स, है ना, वो पूरे बजट के अंदर छाया हुआ है अगर आप देखें सस्टेनेबिलिटी का एंगल। तो I will see this budget not simply in the context of our vision for the country, but also our vision in terms of the place of India in the world, because that state, this statement goes throughout the world. And this sort of statements regarding green mobility, green growth and all those things, they actually raise our stature in the world that we are actually making efforts towards sustainability. It's a priority for us. And that is why government has made one of its priority areas the green growth. है ना, ग्रीन ग्रोथ की प्रायोरिटी है एक। अब आप क्वेश्चन आ गया बेसिकली कि India growing stature in the international arena, IR में ही आ गया क्वेश्चन, तो नहीं मेंशन कर सकते ये, अरे आग लग जाएगी आग, एग्जामिनर चेयर से छलांग मारेगा, अरे कहाँ से रिलेशन कर दिया। यूपीएससी में ऐसे नंबर आते हैं। आपने India stature in the world, this also is, see, as India has emphasized on green growth in this year's budget, that shows India's aspiration to grow in stature at the international. The concept, various concepts like green growth, green mobility, etc. echoes throughout the budget. आग लग जाएगी आग, कर सकते हो है? अब क्वेश्चन आ गया फूड सिक्योरिटी पे, मैं देखो कितना आगे जा रहा हूं, पूरा पेपर कवर कर रहा हूं मैं, 1 2 3 4 मेंस, प्रीलिम में भी आ सकता है ऐसा ही क्वेश्चन आ गया सिक्योरिटी पे, इंटरनल सिक्योरिटी नहीं कर सकते, food and nutritional security, food and nutritional security is the key.
To ensure nutritional security, to, to, sorry, to ensure internal security. Can, can जब इंसान का पेट ही नहीं भरा हुआ, न्यूट्रिशन उसका ठीक नहीं है, तो सारी प्रॉब्लम्स उसके बाद ही जन्म लेती हैं। In this year's budget also, central government has given 2 lakh crores without taking the state share for the purpose of nutritional security. 2 lakh crore government ने फोरगो कर दिया कि ठीक है हम देंगे सारा पैसा। एक बात है, है तो बकवास बात, लेकिन बात है, अभी पॉपुलिस्ट है डेफिनेटली, चलो अलग बात है, लेकिन मेरे लिए तो एक जुमला आ गया ना यूज़ करने का। ये मैंने यूज़ कर लिया कहाँ, सिक्योरिटी वाले एरिया में, आईआर में भी कर लिया, सिक्योरिटी में भी कर लिया मैंने। ऐसे क्वेश्चन कोई पॉलिटिक आ गया, सोशल इश्यूज का आ गया, मैंने कुछ ना कुछ मैं चिपका सकता हूँ अगर मैंने बजट को ठीक पर्सपेक्टिव में समझा है। आ-, अब इसे डेढ़ घंटे के अंदर आपका दिमाग फिट हो जाएगा बिल्कुल कि बजट क्या है। आप ये नहीं कहोगे budget is a economic statement, आप कहोगे बजट मेरे लिए पेपर के लिए वरदान है, ये तो मेरा एक मैग्नस ओपस है, मैं इसको संभाल के रखूँ, एक्स्ट्रा नंबर है मेरे ये, देख लो आपके सामने। नहीं करोगे यूज, अब करोगे। चलिए, तो ये आपकी अकम्प्लिशमेंट मैं ये कहीं ना कहीं मैं चिपका दूंगा। नेक्स्ट, अब देखिए, अब इसमें गवर्नमेंट ने, अ, ये उन्होंने 2014 से 17 तक का, फो-, फो-, 2014 से 23 तक का अकम्प्लिशमेंट का डाटा दिया है कि पर कैपिटा इनकम जो है वो डबल हो गई है टू 1.97 लैक्स। इफेक्ट है प्रीलिम में आ जाए इन नौ, अ, इतने सालों में। अब मैं इसका एनालिसिस नहीं करने बैठ जाऊंगा कि ठीक आई है, गलत आई है, ये डाटा फर्ज तो नहीं है या इसका क्या मतलब है। मैं कोई पॉलिटिकल ऑपोजिशन पार्टी नहीं हूँ कि मैं इस डाटा की सच्चाई करूंगा कि यार ये एक्चुअल में एक्चुअल में ज़्यादा नहीं है। अगर मैं 9 सालों की बात करूं और 9 सालों में ये इनकम डबल हो गई है तो मेरे लिए as a person teaching economy for so many years मेरे लिए कुछ ज़्यादा नहीं है ये, not a big achievement. I will not say it a big achievement, it would have been more. लेकिन when I see the realities of global recession, फिर ये कोविड आ गया, फलाना ढिमाका आ गया, कुछ गवर्नमेंट के मिस एडवेंचर हो गए, है ना, तो उस चक्कर में मैं कहता हूँ चलो ठीक है, बट एज सच कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट ये है नहीं है कि 9 सालों के अंदर हम डबल कर रहे हैं सर, कम से कम ट्रिपल तो होनी चाहिए थी। जैसे इतने इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए एफर्ट्स चल रहे हैं, इतना हम जीएसटी आ गया, ये आ गया, तो उसके लिए चाहिए था। लेकिन we have to see the ground reality also that there have been certain things which is beyond the control of the government. 3 साल तो बर्बाद ही हो गए ना इसमें से, तो आप डबल इनकम आप ये 3 साल में, 6 साल में लगाओ, पाँच, पाँच साल में, उसमें भी डैम्पनिंग होगी उससे मोनेटाइजेशन, डीमोनेटाइजेशन से, उसमें थोड़ा इकॉनमी रिसेशन में आ गई, उससे पहले भी थोड़ी सी रिसेशन में थी। तो ऑन द होल अगर मैं ग्राउंड रियलिटीज देखूं तो मुझे ये अचीवमेंट ठीक लगती है, taking into account the ground realities. ये क्रिटिकल एनालिसिस है, दिस इज क्रिटिकल एनालिसिस।
When you see this things in this way, ये नहीं आप खुश हो गए डबल हो गई, ये आम लोगों का काम है कि डबल हो गई, डबल हो गई, जैसे पैसे अपने डबल हो रहे हैं। भाई 10 साल में अगर डबल भी होगी तो क्या बात होगी, 4 साल में डबलिंग होनी चाहिए, फिर तो हम कहें कि हाँ डबल होगी। अब कोई गवर्नमेंट कहे देखो जी हमने 9 साल में डबल कर दी, इससे पहले जो डबल हुई थी वो 20 साल में हुई थी, तो ये कोई बात बनी? We are not going to be influenced by that. चलो नेक्स्ट इज, देखिए आप India economy has risen in size from 10th to 5th largest, 10th to 5th largest. It's a good achievement, right? In terms of GDP our economy is now growing. इसमें बहुत बड़ा वेरियस फैक्टर्स का रोल रहा है, है ना। सपोज पेपर में क्वेश्चन आ जाए, अगर अब, अब देखो लिखते जाना साथ साथ में, मेंस में क्वेश्चन आ सकता है या प्रीलिम में क्वेश्चन आ सकता है कि which of the following factors have played role in, uh, increasing the place of India from 10th to 5th in the world in terms of GDP, size of economy. अगर क्वेश्चन ये आ जाए या मेंस में क्वेश्चन आ जाए ये, है ना, और साथ में इसका जोड़ दे कि, uh, in this context, uh, suggest a strategy for a 5 trillion economy, कि हम 5 ट्रिलियन तक कैसे जा सकते हैं, आ सकता है ऐसा कुछ, आ सकता है ना, ठीक है। तो थर्ड इज, नेक्स्ट इज ये ईपीएफओ मेंबरशिप, ये इंक्लूजन शो करता है, ईपीएफओ मेंबरशिप बढ़ी है, that's a primary effect of GST and all. The number of people coming under the, uh, formal sector is in, uh, is increasing. That's the best part which I see in the last 3-4 years. The best part post GST, सबसे बड़ा एक फिनोमिनल चेंज आया है। खैर आपने शायद ना पढ़ा हो ये, है ना। जो फॉर्मलाइजेशन ऑफ इकोनॉमी है वो एक एडवांटेज जीएसटी का माना जाता है, apart from rationalisation of tax structure, है ना। Rationalisation of tax structure, foreign direct investment and formalisation of economy. Formalisation of economy एक बहुत बड़ा बेनिफिट जीएसटी का है, क्योंकि इनपुट आपको तभी मिलेगा अगर आपका फर्म जो है फॉर्मल है, है ना। भाई मैंने एक कोई सामान खरीदा, मैंने उसको जीएसटी दिया उस पर, है ना, तो मुझे आगे इनपुट उस जीएसटी कब मिलेगा? अगर मैं रिटर्न फाइल कर रहा हूँ, अगर मेरा फॉर्मल है तो। अगर मुझे वो इनपुट लेना है तो मुझे फॉर्मल में लाना पड़ेगा अपने आप को, है ना। जैसे अब हम फॉर एग्जांपल, जैसे अब मैंने कारपेंटर से कोई काम कराना है, ये पार्टीशन कराई सपोज, पहले क्या होता था कैश पकड़ाया बात खत्म। अब मैं उसको क्या कह रहा हूँ, बेटा बिल लेके आ कहीं से, उसके बाद बिल नहीं है चाहे, बट उसने अपनी 2-3 फर्म्स टिका रखी हैं। सोचो अब वो पैसा लेगा, मैं कहा मैं तो कैश नहीं देने वाला, तो मुझे बिल दे, तो जीएसटी काटेगा, मैं इनपुट लूंगा, मेरा टर्नओवर बढ़ेगा, ऐसे जीडीपी बढ़ती है। देखो नहीं तो वो कैश मैंने दे दिया, जीडीपी में आया नहीं, वो डायरेक्टली अनरिकॉर्डेड चला गया वो। अब वही मैं उसको बैंक से पेमेंट दे रहा हूँ और जीएसटी कट रहा है, मुझे तो इनपुट ही मिल रहा है, मुझे तो जीरो जी टैक्स देना है, जो आपने मुझे जीएसटी दिया मुझे उस पर इनपुट मिल गया।
अब वो बंदा क्या है, किसी फर्म को पकड़ेगा या अपनी खोलेगा? पिछले पोस्ट जीएसटी में सात आठ लोगों की तो मैं फर्म खुलवा चुका हूँ, कारपेंटरों की, पेंटर की, है ना, फर्म खुलवा दी, पार्टनरशिप फर्म, जीएसटी नंबर दिलवा दिया, उनका काम बढ़ गया। एक बंदा टिका दिया साथ में कि भैया इससे तू रिटर्न फाइल कर दिया कर, पाँच सौ रुपये लेता है सारा महीने के, हैं। बिल तो बन जाते हैं, बिल तो तेज होते हैं, वो सब बना लेते हैं बिल बिल तो दिमाग बहुत चलता होता है, बेनिफिट दिखना चाहिए बस। तो मैं ये बात कह रहा हूँ कि वो फ-, जो फाइव ट्रिलियन की बात आप कर रहे हो या फॉर्मलाइजेशन की हम बात कर रहे हैं, चाहे इंक्रीज ऑफ जीडीपी की बात कर रहे हैं, तो वो एक क्वालिटेटिव इनपुट आपके पास आती जाएगी अब, isn't it? Now you see कि अब ईपीएफओ मेंबरशिप आपकी बढ़ रही है, that means our that is indicator of improvement in formal economy. अब कोई इनफॉर्मल सेक्टर पे क्वेश्चन आ जाए मेंस में या प्रीलिम में, तो क्या ये एग्जांपल कोट कर सकते हो? मैं तो स्टार्ट ही इससे कर दूंगा। In this year's budget it has been stated that EPFO membership has more than doubled. चाहे मैं इतना ही लिख दूं, विच इंडिकेट्स, मैं कुछ ना डाटा याद करूं, doubling to 27 crore and digital payments of, है ना, डिजिटल पेमेंट अलग चीज़ है, कि 27 करोड़ हो गया, मेरे को कुछ मतलब नहीं है इससे। मैं कहूँगा ईपीएफओ मेंबरशिप मेरी डबल हो गई है, which indicates increasing formalisation of Indian economy. मुझे एक नंबर नहीं मिलेगा एक्स्ट्रा, क्या सोच के देखो, है ना। ये फॉर्मलाइज इनफॉर्मल सेक्टर पे कभी भी मेंस में क्वेश्चन आ सकता है, प्रीलिम में भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है ना। उसके बाद ये क्या है कि डिजिटल पेमेंट्स जो है उसका ट्रेंड भी बढ़ा है, वो तो no doubt thanks to Covid the improvement has been very rapid in terms of digital payments, very rapid. Now the use of UPI, use of debit cards is quite common now, right? It has percolated down to the Rediwala also. ठीक है ना, that is the best part that it has percolated down to the एक रेडी वाला जो which is a symbol of informal economy in India, or rather the backbone of economy मैं कहता हूँ इनको, तो वो आपका है, उसके पास भी आजकल वो भी अपना, अ, वो लगा के बैठा है यूपीआई का क्या कहते हैं बारकोड, या अपना नंबर दे देता है कि इस पर कर दो जी payment, right. Remember one thing, digital payment is not simply a matter of convenience for us, matter of convenience है ये भी, ये सारा कुछ फॉर्मल इकोनॉमी का पार्ट बन जाता है। जब जो भी बैंक में आपके पैसा आ गया तो फॉर्मल इकोनॉमी का पार्ट बन जाता है इन वन वे। जो भी बैंक में आपके पैसा आ गया वो फॉर्मल इकोनॉमी का किसी ना किसी तरह से पैसा सर्कुलेशन में वो आ गया, राइट। तो वो बेसिकली आपका जो है ये दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? पीडीएफ इज अवेलेबल, आप पीडीएफ लेक्चर के साथ लगी हुई है, आप कर सकते हो।
ठीक है, तो ये, ये इस तरह से आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हो, राइट। नेक्स्ट इज, अब इसको याद करना है आपको, याद करना है इसको भी। नाउ विजन एक मेंशनड है, नेक्स्ट स्टेप पे विजन इज मेंशनड, जिसके अंदर an empowerment and empowered and inclusive economy. अब पेपर में क्वेश्चन किस तरह से आएगा, अगर प्रीलिम में भी आ सकता है, मेंस में भी आ सकता है कि ये when you से vision for empowered and inclusive economy, ये इसका मतलब क्या है basically, what is the meaning of this empowered and inclusive economy? आप ध्यान से पूरे बजट क्लियर हो जाएगा, दो वर्ड का मतलब समझ लें आप, आप पूरे बजट की चीज़ों को पर्सपेक्टिव में डाल सकते हो जो, क्योंकि ये लोग जो देखो इतने हायर लेवल पे जब नेशनल लेवल पे स्पीचेज होती हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की, वो बिना मतलब की नहीं होती, they are made by highly intellectual people. वो ऐसा नहीं बनती कि आप जैसे स्टेट गवर्नमेंट में होती है कुछ भी लिख के कुछ भी बोल दो, नो, पर्टिकुलर्स, एक एक वर्ड का, क्योंकि कहीं पे भी कोई भी क्वेश्चन रेस हो सकता है, और एक से एक इंटेलेक्चुअल हमारे लोकसभा में बैठे हैं, है ना, और एक से एक पैदल भी बैठे हैं। चलो दोनों ही बातें हैं, कई बार पैदल व्यक्ति भी बहुत अच्छी बात कर देता है, वाइज बात कर देता है, और एक इंटेलेक्चुअल बंदा भी एक क्वेश्चन रेस कर सकता है। तो जब बजट ये स्पीचेस बनाई जाती हैं तो बड़े एक एक वर्ड का मतलब होता है, इनको आप लाइटली नहीं लेना। तो what is the vision of empowered and inclusive society? This empowerment लिख लो is in the context of harnessing the benefit of demographic dividend. Demographic dividend को हार्नेस करने के लिए ये एफर्ट है कि उसको हम एम्पावर करें। Empowerment in terms of improvement in capability, है ना, कि capacity building and capability building is leads to empowerment, है ना। और एज सच एनवायरमेंट एम्पावरमेंट का जो कंसेप्ट है that is the but उसे making a person capable of taking his और हर ओन डिसीजंस। इतना आप कैपेबल हो कि अपने डिसीजन खुद ले सकते हो। But on the whole zero down to capability, क्या आप लोगों की कैपेबिलिटी बना रहे हो। तो यहाँ पे जो एम्पावरमेंट है that is particularly in terms of population, है ना, और वो empowerment it percolates to both vulnerable and non vulnerable section. ऐसा नहीं है उसके एम्पावरमेंट के अंदर ये नहीं, बजट के अंदर डिस्टिंक्शन की जाती कि भाई नहीं सिर्फ ये वनरेबल के लिए बजट है, ऐसा नहीं होता। It's for the whole population. तो the entire population has to be empowered in order to reap the dividend of demography, demographic dividend reap करने के लिए। Then when we say inclusive, then inclusive economy means our economy contains features which dismantles the barriers. ये एक inclusive environment create करती है, inclusive environment create करती है, मतलब every person has the opportunity to participate. जो भी barriers हैं in term in the which hinders the participation of a person, they, they have to be removed.
है ना, ये हमें रिमूव करना है। तो बैरियर्स की जो remove, inclusion means dismantling of barriers. When I say financial inclusion, dismantling the barriers which prevents a person to financially participate, है ना। अगर मैं कहूँ पॉलिटिकल इंक्लूजन, तो डिसमेंटलिंग दोज बैरियर्स जिससे एक इंसान, what is the meaning of political empowerment in terms of women, कि वुमेन जो है वो फ्री हो, अपना खुद कोई, कोई बैरियर ना हो उसके आसपास in terms of participating in the political system या वोटिंग या कुछ भी। क्या वो इंक्लूडेड है? क्या वो एजुकेशन के लिए इंक्लूडेड है? अगर मैं कहूँ इंक्लूडेड है women for education, meaning there is a school around her in which she can go. अब स्कूल ही दस किलोमीटर दूर है, कैसे जाएगी, है ना, मुश्किल, आप प्रॉब्लम खड़ी हो गई, कैसे जाएगी? तो that mean she is not included. तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी सेस या राइट टू एजुकेशन एक्ट सेस कि दो किलोमीटर के अंदर स्कूल होना चाहिए। दो किलोमीटर एक डिस्टेंस है जो कोई भी जा सकता है। तो क्या हो गया, ये क्या है? इंक्लूजन। बैंक का अकाउंट नहीं खोल सकता, लीगल आइडेंटिटी नहीं है मेरी, जनधन, जनधन क्या है? इंक्लूजन। आप गंदमंद में रह रहे हो, लोग वहां जाते नहीं, आपको गंदा समझते हैं, स्लम में रह रहे हो, गंदी है, नालियाँ है, कूड़ा है, करकट है, सब। तो ये क्या है? अगर हम स्वच्छ भारत की बात करें तो क्या है? इंक्लूजन। तो inclusion as a concept denotes the dismantling of barriers. तो वो ऐसी इकोनॉमी का विजन है एक जिसके अंदर लोग एम्पावर्ड हों और इंक्लूडेड हों। ठीक है ना, इसमें तीन बातें की मेंशन की गई हैं। There are three things have been mentioned here. इन चीज़ों को, इस विजन को अचीव करने के लिए तीन चीज़ें हैं। इस पर मेंस में क्वेश्चन इस बार कुछ ना कुछ आएगा ही आएगा, मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, ये आएगा ही आएगा मेंस में। और प्रीलिम में भी कोई ना कोई ये इंक्लूसिव इस पर कुछ ना कुछ डालेंगे पक्का। अदरवाइज फाइनेंशियल इंक्लूजन पे हमेशा एक क्वेश्चन आ जाता है, है ना, इनडायरेक्टली और इनडायरेक्टली किसी तरह से फाइनेंशियल इंक्लूजन पे प्रीलिम में क्वेश्चन देखा गया है, है ना। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ जब एनालिसिस किया था कि financial inclusion is a core area. तो तीन है। अब यहाँ पे देखिए, फर्स्ट इसमें यूथ की बात की है। देखो कैसे बजट सारा कुछ नहीं बात करता, budget talking of specially the youth. जब यूथ की बात कर रहे हैं क्या मतलब कर रहे हैं? Demographic dividend, specially the youth. अब यहाँ फर्स्ट में opportunities for citizens specially the youth.
मतलब यहाँ पे जो विजन ऑफ एम्पावरमेंट और इंक्लूजन है in terms of facilitating ample opportunity, facilitating ample opportunities for population, specially the youth. ये ध्यान से समझो, इस पे अलग अपने आप में क्वेश्चन बन सकता है और मेंस में क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं अल्टीमेटली, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अगर चीज़ों को आप एनालाइज करो तो क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं। Second is impetus to growth and job creation. जो वॉल्यूम ऑफ इकोनॉमी है उसको बढ़ाना है, ग्रोथ बढ़ाना है, और विद अजम्पशन की जॉब भी क्रिएट होंगी, क्रिएशन ऑफ जॉब्स। तो व्हेन आई से कि impetus to growth, job creation, my meaning is to increase the per capita income. मैंने अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करी, ध्यान से समझो लॉजिक क्या है, अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करी, देन इम्पेटस टू ग्रोथ और जॉब क्रिएशन का एनवायरनमेंट तैयार किया, इससे मेरा क्या होना है, पर कैपिटा इनकम मेरी बढ़ेगी। And third is strengthening the macro economic stability, और पूरी इकोनॉमी को मैंने स्टेबल रखना है। छोटी सी बात है, इस बजट के अंदर जो अगले एक साल के लिए या अगले छः साल के लिए जो विजन रखा गया है उसमें मोटी सी बात की है कि लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ दो आप, है ना। अब लोगों को जब अपॉर्चुनिटीज़ देनी है तो देखना आपको कि किसको क्या अपॉर्चुनिटी चाहिए। ओल्ड एज है तो उनको ये चाहिए, वनरेबल सेक्शन है उनको तो ये चाहिए, आम मिडिल क्लास है उसको ये चाहिए। तो आप लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ दो, राइट, और एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ एनवायरनमेंट तैयार करो, क्योंकि लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ मिल गई तो ग्रोथ एनवायरनमेंट होगा तभी वो कुछ कर पाएंगे। भाई मैं कैपेबल हूँ, मेरे को अपॉर्चुनिटी मिल गई, लेकिन मेरे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, मेरा इलाका ही अलग थलग है, कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी हो नहीं पा रही है, तो मैं करूँगा क्या उसका जो मेरे को अपॉर्चुनिटी मिली है, राइट। तो ग्रोथ अगर होगी तो जॉब क्रिएशन बढ़ेगी, जॉब क्रिएशन होगी तो पर कैपिटा इनकम बढ़ेगा, which is the final goal of empowered and inclusive economy. सब कुछ हमारा अचीव हो जाएगा। And all these things have to be, have to operate within the macro economic stability, है ना। मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आपकी होनी चाहिए कि पूरी जो करंट अकाउंट डेफिसिट है या जो हमारे इंटरेस्ट रेट्स हैं या जो हमारे एक्सचेंज रेट्स हैं, राइट, एक मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होनी चाहिए। ऐसा ना हो इन्फ्लेशन जैसे पाकिस्तान में हो रहा कहीं और ही पहुंच गई, या श्रीलंका में हो कहीं और ही पहुंच गई, इंटरेस्ट रेट्स का पता नहीं, करंट अकाउंट डेफिसिट कहाँ पहुंचा हुआ है, रिजर्व्स है नहीं है। All these are indicators of your stability. Controlled inflation, reasonable interest rates, adequate money supply, right, foreign exchange reserves and stable exchange rate, isn't it? तो ये बेसिकली मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को डिनोट करता है। लिख लो ना साथ में, सुन क्या रहे हो, है ना। ये मैक्रो इकोनॉमिक ऐसे ही क्वेश्चन आ जाता है पेपर में, जीएस में, प्रीलिम में ऐसे ही क्वेश्चन आ रहे हैं कंसेप्चुअल, चार पांच क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं।
Which of the following constitute of macroeconomic stability? Stable exchange rates, है ना, stable exchange rates, then lower interest rates, low inflation, high foreign exchange reserves, low current account deficit, है ना, हाई मनी सप्लाई, ये है हाई मनी सप्लाई है। Is it an indicator of macroeconomic stability? High money supply? No, काट देना इसको। मतलब मैंने क्वेश्चन में बता रहा था कि वन टू थ्री फॉर्म में आ जाए तो, तो high money supply is not the कोई indicator of economics, macro economic stability, not. आपको जो ऑनलाइन बैठे हैं, कोई भी क्वेश्चन पूछना हो पूछ लेना, अपना माइक ऑन करके पूछ सकते हो, कुछ यस नो कर सकते हो। मतलब मुझे थोड़ा सा ये अंदाज़ा हो जाए कि मुझे, हाँ मैं करता हूँ, कोई बात नहीं, मुझे अंदाज़ा हो जाए कि आप सो नहीं रहे हो या आप कहीं और नहीं देख रहे हो, कोई और यूट्यूब नहीं खुला आपका। <laughs> ये काम हो जाएगा आपका, साथ साथ में करोगे ना तो यही लेक्चर ही आपको याद रह जाएगा, क्योंकि ना आपके पास इतना टाइम होना मत्था पच्ची करने का। यही आपका माइंड मेकअप कर देगा, जैसे जैसे पढ़ते जाओगे तो वो चीज़ें आपके रिलेट होती जाएँगी मेंस के लिए। मेरा पर्पज़ यही है बजट कराने का, मेरा पर्पज़ को आपको वो फैक्चुअल गन बुलेट्स मारने का नहीं है कि आज तक टाइप बजट ने दो लाख करोड़ क्रेडिट दे दिया है, क्रेडिट बढ़ गया दो लाख करोड़ से, अब किसानों को मिलेगा दो लाख क्रेडिट ज़्यादा। <laughs> मतलब आप इन चैनल्स पे अगर बजट सुन लो कान पक जाते हैं आपके। मतलब how they create, how they मतलब आइडेंट निकालते कैसे हैं ऐसे जुमले कि वही दो लाख करोड़ पंद्रह तरीके से बोल दिया, किसानों के पास पैसा ही पैसा, अब पैसा बरसेगा। <laughs> आपके पास इतना टाइम नहीं है। तो बात हो रही है मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, छोटी सी बात ये याद रखना, क्वेश्चन कभी भी आ सकता है। जैसे what are the indicators of macro economic stability, कि आपकी इकोनॉमी मैक्रो इकोनॉमिक लेवल पे स्टेबल है, ठीक है। इसमें क्या बेसिकली रहता है कि इंटरेस्ट रेट्स लोअर रहे, अगर बहुत हाई इंटरेस्ट रेट होंगे तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन को जन्म देंगे वो और आपको इंस्टेबल अनस्टेबल करेंगे। देन इन्फ्लेशन आपका कम होना चाहिए, lower interest rates, low inflation, right, low current account deficit. Current account deficit low है, इसका मतलब ये है कि आपका जो बैलेंस है, जो ट्रेड बैलेंस है वो ठीक रहेगा, नहीं तो कहीं ना कहीं वो प्रेशर क्रिएट करेगा और आपके रिजर्व्स को खाएगा और आपके फॉरेन एक्सचेंज जो है आपकी गिरेगी, वैल्यू रुपए की गिरेगी। तो आपका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ठीक रहना चाहिए so that you can maintain the value of your rupee. आपके पास रिजर्व रहेंगे तो आप अपना डॉलर खर्च करके अपने रुपी को स्टेबल <coughs> रख सकते हो एज पर ट्रेंड्स।
है ना। तो ये चीज़ें जो है बेसिकली मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को इंश्योर करती हैं। चलिए ये तीन बातें याद रखनी है आपको, ये कहीं भी यूज़ कर सकते हो, कहीं पे भी। In this year's budget of Amrit Kaal, for Amrit Kaal with respect to the empowered and inclusive economy, है ना। तो अगर एम्प्लॉयमेंट का क्वेश्चन आ जाए कि job creation is considered one of the vision for vision strategies for an empowered and inclusive economy, ये लिखना ही अपने आप में आधा एक नंबर ज़्यादा दे देता है। ये नहीं कि खास बात लिख दी आपने, ये शो आपकी क्वालिटी करता है कि आप बहुत अटेंटिव हो, आप एक परफेक्ट स्टफ हो सिविल सर्विसेज, है ना। यू कैन रिलेट थिंग्स एक छोटी सी बात लिखने से। ये तो बच्चों के मैं आंसर देखता हूँ बिल्कुल फ्लैट, कहीं से कोई क्रॉस रेफरेंस दूर दूर तक होता ही नहीं है। आपके हर आंसर में एक या दो क्रॉस रेफरेंस कहीं ना कहीं से आ जाएं तो वो बात ही अलग है यार, नंबर ही ऐसे आते हैं। इसके बाद उन्होंने कहा है, ये थोड़ा सा ऑब्जेक्शनेबल चीज़ है कि चार स्ट्रेटजीज हैं, four opportunities can be transformative during Amrit Kaal. ये चार अपॉर्चुनिटीज की एरियाज की बात करिए जो बड़ी कन्फाइंड से हैं, है ना। जैसे उन्होंने बात की इकोनॉमिक एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन, इसके अंदर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की बात की है कि जो वुमेन के सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं वो उनको सपोर्ट किया जाएगा, है ना, कि उनको कैसे उनकी ब्रांडिंग हो, कैसे मार्केटिंग करें, कैसे वो अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को एक्सपेंड करें, है ना, so that they can also turn unicorn. जो इकोनॉमिक जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स है वुमेन के, उनकी उनकी वॉल्यूम बढ़ाने की बात है, उनको प्रोफेशनल करने की बात है। बट आइडियाज देन पीएम ये कौशल सामान है, इसके अंदर जो हैंडीक्राफ्ट जो लोग बनाते हैं उनका उनको सपोर्ट है कि वो अपनी प्रोडक्ट्स को एक नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पे ले जा सके, है ना। मतलब ग्रास रूट लेवल पे इकोनॉमिक एक्टिविटी को प्रमोट करने की बात है। देन टूरिज्म सेक्टर को बढ़ावा देना है, देन ग्रीन ग्रोथ को बढ़ावा देना है, है ना। ये कुछ ज़्यादा मुझे नहीं लगी क्योंकि ये बहुत ही कन्फाइंड सी हैं। जो विजन पहले है ये वाला, उसको अचीव करने के लिए ये तीन स्ट्रेटजीज कोई मतलब रखती नहीं एक्चुअली, है ना। ये जस्ट एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट मुझे लगी कि कहीं ना कहीं वुमेन को बू किया हुआ है, जो लोकल हैंडीक्राफ्ट हैंडी क्राफ्ट्समैन है जो लोकल लेवल पे, है ना, उनको थोड़ा सा वो करने की कोशिश की कि आपको हम ये देंगे कौशल में, विश्वकर्मा कौशल विशाल उसमें, है ना। तो ये मैंने प्रोग्राम्स के अंदर लिस्ट कर दिया है ये, है ना, प्रोग्राम्स के अंदर हैं दोनों चीज़ें, ये वहाँ शिफ्ट कर दिया ये। देन टूरिज़्म को बढ़ावा देने के लिए, अब टूरिज़्म भी एक लोकलाइज चीज़ हो गई तो हर एरिया में टूरिज़्म है, रूरल टूरिज़्म की बात कर रहे हैं वो, है ना, या कोर एरियाज़ की बात कर रहे हैं, वन प्रोडक्ट वन डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहे हैं कि वहाँ पे आप, वो भी टूरिज़्म का एक एंगल कहीं ना कहीं आ जाता है। यूनिटी मॉल्स की बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो सारा एंगल टूरिज़्म से लिंक हो ही जाता है। और जब tourism, tourism is something very grass root, आम इंसान की बात है टूरिज्म, है ना, या तो वो एज अ कंज्यूमर होता है या एज अ या एज अ बायर होता है या एज अ सेलर होता है। और टूरिज्म इंडिया में एक ऐसी चीज़ है जो एवरी नुक एंड कॉर्नर में है।
इवन राजस्थान जैसे स्टेट में चले जाओ वहाँ पे बहुत टूरिज्म है। उधर से नागालैंड में चले जाओ वहाँ पे टूरिज्म ही टूरिज्म है। केरला में चले जाओ तो हर 25 किलोमीटर 30 किलोमीटर पे टूरिज्म है। तमिलनाडु में चले जाओ हर 25 किलोमीटर के बाद ऐसा मंदिर है जो आप देखना चाहोगे, और कुछ नहीं है, मंदिर है। और मंदिर ऐसा है कि आप पागल हो जाओ देख के, फ्रॉम टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू आप देखना चाहोगे उसको। तो मतलब इंडिया में तो हर 30 किलोमीटर बाद 30 किलोमीटर टूरिज्म बोलता हूँ मैं, इंडिया में है। आप इवन स्टेट ऑफ पंजाब जहाँ पे लगता नहीं ज़्यादा कोई टूरिज्म पोटेंशियल, अगर आप करने लगो, अगर पंजाब गवर्नमेंट कर, एफर्ट्स करने लगे, हर 30 40 50 किलोमीटर बाद ना कोई ना कोई हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट सा है, अगर उसकी हिस्ट्री उसको डेवलप किया जाए प्रॉपरली तो एक चेन बन सकती है और हर सर्किट कितने टूरिज्म सर्किट बन सकते हैं, even in Punjab, state like Punjab. अब आप देखो, आप जीटी रोड पे जाते हो, नेशनल हाईवे 44 पे, आप इस नेशनल हाईवे 44 के ऊपर सैकड़ों मॉन्यूमेंट्स हैं, तो आपको पता ही नहीं, आइदर इट इज़ प्रमोटेड। जो शेरशाह सूरी मार्ग के टाइम के साइंस हैं, बुर्ज बने हुए हैं, कितने हैं वो। अगर उसको प्रॉपरली डेवलप किया जाए, उसको एक टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से डेवलप किया जाए, तो कितने लोग जाके देखेंगे कि यार ये 400 साल 500 साल पहले 600 साल पहले ये था, यहाँ पे ये रास्ता था एक्चुअल में, और रास्ते में ये बने हुए थे बुर्ज, उन बुर्जों पे ये लिखा हुआ था और ऐसे था। तो मतलब कहने की बात है कि टूरिज्म की एक ह्यूज पोटेंशियल है इंडिया में, विच इज स्टिल अनएक्सप्लोर्ड। अगर हम वेस्ट के कंटेक्स्ट में बात करें तो टूरिज्म को एक बहुत बड़ा, ये पहली बार है बजट में, जितनी देर से मैं 20 सालों से 25 सालों से बजट में देख रहा हूँ, तो पहली बार है कि टूरिज्म को इतना तवज्जो दी गई है। अदरवाइज टूरिज्म का हर बार मेंशन होता है थोड़ा सा, लेकिन एक की एरिया टूरिज्म बना के इस बार उन्होंने निकाला है। तो that is also in consonance with the infrastructure we have developed for last ten years. तो लास्ट दस सालों में इंफ्रास्ट्रक्चर की वॉल्यूम क्रिएट हुआ है, उससे भी टूरिज्म को इम्पेटस तो मिल सकता है। इतने सारे एयरपोर्ट्स बन गए, रेलवे स्टेशन मॉडर्नाइज हो गए, तो इससे टूरिज्म का एक बेस बन गया आने का कि अंग्रेज या भारत जो वेस्टर्न या कहीं से भी बाहर से लोग आए तो at least they don't suffer because of poor infrastructure. एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए ट्रेन नहीं है प्रॉपर, या बसेस, वो quality of buses are very poor. Now you can see every type of bus on road, you can see a very good train, Vande Bharat है, excellent train of international standard, not of that standard Japanese और चाइनीज और वो स्टैंडर्ड नहीं है, लेकिन फिर भी इंटरनेशनल लेवल टच है उसमें वंदे भारत में। अब एयरपोर्ट्स देखो, कितने सारे एयरपोर्ट खुल गए, कितने एयरपोर्ट हैं इंडिया में, और अब उड़ान स्कीम के अंदर और भी लोकलाइज्ड एयरपोर्ट खुलने के चक्कर में चल रहा है।
मतलब next two three years you will see lot of small airports getting getting opened. बहुत सारे बन गए हैं, पैंतालीस चालीस एयरपोर्ट खुलने के कगार पे छोटे डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स, जैसे अमेरिका में जहाँ मर्जी से उड़ दो, हाँ चार्टर प्लेन ले लो, कोई ज़्यादा महँगा नहीं। मैंने दिल्ली जाना है, मैं जाऊँ, चार्टर प्लेन लिया, टू सीटर थ्री सीटर उड़ गया, तो कोई बहुत ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा महँगा है। <laughs> तो आइडिया इसकी ये चार चीज़ें हैं, तो इसको बहुत ज़्यादा ये वो नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा आइडिया इससे आपको हो सकता है। नेक्स्ट इज सेवन प्रायोरिटीज़ आपकी ये मेंशनड है आपके। ये सेवन प्रायोरिटीज़ पे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है अगर प्रीलिम में, अगर मैं कहूँ बेवकूफ़ाना सा, लेकिन चलो है ना। चौथी कहाँ गई? अच्छा चार ही चार, ये सात है। Which of the following are the seven priorities? Although आता नहीं है क्वेश्चन ऐसा, which of the following are the seven priorities, तो याद रखना इंक्लूसिव डेवलपमेंट है, रीचिंग द लास्ट माइल है ना, रीजनल एंगल आ जाता है इसके अंदर कि आप बिल्कुल लास्ट माइल तक लेके जाओ चीज़ों को। देन इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट, पहले तो है inclusive development, second is reaching the last mile, infrastructure and development, unleashing the potential, green growth, youth power, financial sector. ठीक है ना, ये सात प्रायोरिटीज है। एक्चुअल में ये सात नहीं है, एक्चुअल में क्या है सबसे इसमें सेंट्रल है वो क्या है? What is the central priority? No, एक ही है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट। ये पूरा बजट सिर्फ एक ही बात करता है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट की। एक्चुअल में आप देखो इस सात प्रायोरिटीज में कोई लिंक नहीं, रीचिंग द लास्ट माइल है, ये भी तो इंक्लूसिव डेवलपमेंट का पार्ट है। Infrastructure investment for inclusive development only, unleashing the potential, unleashing, then green growth, aspect of inclusive development की इंक्लूसिव डेवलपमेंट कैसी होनी चाहिए, ग्रीन होनी चाहिए। Then youth power, financial sector. तो अगर आप इनके एक्सप्लेनेशंस देखोगे, क्रिटिकल एनालिसिस ये कहता है कि जो आप इसकी एक्सप्लेनेशन देखोगे वो हाईली इनएडिक्वेट है। लिख लो, highly inadequate explanations of all these priorities. More many times it is there is overlapping of strategies and this classification is highly inadequate. अब अगर वो इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं तो उसमें सिर्फ एग्रीकल्चर, ज़्यादा एग्रीकल्चर की बात हो रही है फार्मर्स के लिए, बाकी sections are mostly left out. बहुत एक्सप्लेनेटरी नहीं है ये, it is not very much explanatory. हो भी नहीं सकता खैर कि विद टाइम गवर्नमेंट इसको अनलीश करेगी, बट लेकिन जो डॉक्यूमेंट के अंदर एक इन सेवन प्रायोरिटीज के अंदर जो एग्जैक्टली स्टेप्स मेंशन्ड हैं, they are highly inadequate in terms of their reach, है ना। And most of time creates a ambiguity कि whether it should be part of inclusive development और it should be part of youth power.
है ना। तो एक अपनी मर्जी से ये, तो इसके लिए टेक्निकली इंटेलेक्चुअली इनकी जो इसके अंदर स्टेप्स है उनका कोई मतलब है नहीं, है ना। अगर मेंस में पेपर में क्वेश्चन आता है कि what are the, uh, strategies of the government followed by for inclusive development, तो ये नहीं है कि आप बजट से उठा के वो वाली लिख दोगे, वो ठीक नहीं है। या यूथ पावर को इंश्योर करने के लिए क्या स्ट्रेटजीज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ले रही है, ऐसा क्वेश्चन तो आएगा नहीं कि बजट में क्या लिखा है, ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा। जनरल क्वेश्चन आएगा तो हम इनडायरेक्ट क्वेश्चन कह देते हैं कि इसमें से वर्ड उठा के आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो आपको इससे इन्फ्लुएंस नहीं होना है। तो अल्टीमेटली आपको ये जो आप इकोनॉमी पढ़ेंगे, आप इकोनॉमी स्टडी करेंगे, तो उसमें ये चीज़ें जो हैं वो अलग तरीके से एक होलिस्टिक फॉर्म में आएंगी, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल अब मैं एक concept of economic inclusive development ले लो आप, एग्जाम्पल के तौर पे मैं ले रहा हूँ ये जो आपके इसमें मेंशन्ड है। अब आपके इस बजट डॉक्यूमेंट के अंदर दो एंगल मेंशन्ड है, पॉपुलेशन एंड रीजन, तो इंक्लूजन के, इंक्लूजन का पार्ट मान रहे हैं वो। इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन जैसे specifically farmers, women, youth, OBC, scheduled caste, scheduled tribes, differently abled and economically weaker sections, ये स्पेसिफिकली मेंशन्ड है। ये these specific sections of population are to be included, right? Then and an overall priority for the underprivileged, कि इनको, ये जो underprivileged है इनको हम प्रायोरिटी पे रखेंगे, राइट? अब ये specific sections of population mentioned है कि they have to be included, मतलब these sections are facing certain challenge, right? लेकिन ये सारे वनरेबल सेक्शन नहीं है। यूथ जैसे मेंशन कर दिया बीच में उन्होंने, इसको हम वनरेबल सेक्शन यूथ को नहीं कहते। We require youth as a potential resource which has to be utilized, but it is not a vulnerable section. ध्यान रखना इस बात को। तो स्पेसिफिक सेक्शंस ऑफ पॉपुलेशन की बात की है और एंड में कहा गया है कि with an overall priority for the under privileged, कि इन सारे सेक्शंस के अंदर जो अंडर प्रिविलेज्ड है उनको प्रायोरिटी हम देंगे। इसको कहते हैं ये वंचितों को वीरता, वंचितों को वीरता, कि उनको प्रेफरेंस देनी है, जिस, जिसको हम, जैसे मैंने पहले कई लेक्चर्स में डिस्कस किया, टारगेट ग्रुप अप्रोच कहते हैं, है ना। You have to target group, कि टारगेट कौन सा है जो वंचित है, मतलब अंडर प्रिविलेज्ड। और secondly inclusive development in terms of region, there are certain backward regions which need to be taken care of. इसमें उन्होंने तीन एरियाज की बात करी है, ये आपको याद रखना, ये मेंस में क्वेश्चन बनते हैं सारे। ये जम्मू एंड कश्मीर की बात कर रहे हैं, इस, इसकी डेवलपमेंट को लेकर क्वेश्चन आ सकता है। और सेकेंडली लद्दाख की बात करिए, और थर्ड बात करिए नॉर्थ ईस्ट की। अब देखो क्लियरली पॉलिटिकल स्टेटमेंट है ये, क्लियरली पॉलिटिकल स्टेटमेंट कि आप तीन स्पेसिफिक एरियाज की बात कर रहे हो, लद्दाख की क्यों बात कर रहे हो भाई, बहुत पैसा लोगों के पास वहां पे।
बट वो ज्योग्राफिकली एक्सक्लूडेड है। वो जो टनल बना दी, ये बना दिया, वो बना दिया, तो वो एक तरह से एक इंक्लूजन एफर्ट्स है, इंक्लूजन एफर्ट्स है ना कनेक्टिविटी की टर्म्स में। लेकिन तीन स्पेसिफिक रीजन की बात करिए, Jammu and Kashmir, Ladakh and North East. But when you see the budget speech, तो बजट स्पीच के अंदर और जगह पे और बैकवर्ड एरियाज की भी बात की गई है। बट बात यह है कि प्राइमरली जो दो बातों की बात इंक्लूसिव डेवलपमेंट में है वो है population and region. But if you see the whole budget speech, then there is a third dimension of inclusion, that is various sectors of economy. कि बहुत सारे सेक्टर्स हैं इकोनॉमी के ऐसे जिसके अंदर एक इंक्लूजन इंश्योर की गई है। Different sectors of a problem are facing certain issues, barriers face कर रहे हैं, चाहे वो टैक्स की टर्म्स में है कि टैक्स ज़्यादा था उसको कम किया गया, या उस सेक्टर को डेवलप करने के लिए पहले आउटले कम था वो आउटले ज़्यादा किया गया, या वो सेक्टर इंफ्रास्ट्रक्चरली इनएडिक्वेट था उसके अंदर तो उसको ठीक किया गया। वो भी डिफरेंट सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी को इंक्लूड करने की कोशिश है। तो तीन बातें हैं, sectoral inclusion, regional inclusion and population inclusion. तीन बातें पूरे बजट के अंदर हैं। एक्सप्लिसिटली सिर्फ दो मेंशन्ड हैं, बट लेकिन पूरे बजट को आप एनालाइज करो तो सेक्टोरल इंक्लूजन भी बड़ा क्लियर है। Sectoral inclusion is very clear, sectoral inclusion is very clear, ठीक है ना। अब ये जैसे इन्होंने शुरू में मेंशन किया कि इंक्लूसिव डेवलपमेंट स्कीम कौन कौन सी है, अब ये भी इनएडिक्वेट है लेकिन आपको एनफ आइडिया देती है कि इंक्लूजन का क्या, जैसे स्वच्छ भारत को इंक्लूजन में रखा गया, one point eleven point seven crore household toilets under Swachh Bharat mission, ये एक हेल्थ की टर्म्स में इंक्लूजन है। ये क्या है? हेल्थ इंक्लूजन, बिकॉज टॉयलेट ना होना एक हेल्थ चैलेंज माना जाता है, apart from other things, although concept is quite big, but एक हेल्थ चैलेंज भी माना जाता है टॉयलेट का ना होना। तो और टॉयलेट का अपने घर में होना भी एक आजकल स्टेटस सिंबल कह लो वो बना दिया गया है। घर में आपका अपना टॉयलेट है, इसका मतलब घर अच्छा है। तो टॉयलेट मूवी आप देख रहे हो है ना, उस वो बड़ी टेक्निकल सी मूवी है तो वो, अ, कॉमेडी टाइप, लेकिन अगर आप बहुत ध्यान से देखो हर चीज़ के पीछे कोई मैसेज सा होता है, है ना। उसमें, अ, वुमेन का एंगल आ गया, फिर घर के स्टेटस का एंगल आ गया, फिर रिलीजियस एंगल आ गया, पता नहीं क्या क्या आ गया। बहुत ध्यान से देखोगे तो वो चीज़ें से आपको तैरती हुई नजर आएंगी। तो इंक्लूजन का पार्ट एक ये भी बन गया। नेक्स्ट इज एलपीजी कनेक्शंस है अंडर उज्ज्वला योजना, इसको इंक्लूजन का पार्ट मान लिया, ये एनर्जी इंक्लूजन है।
एनर्जी इंक्लूजन है, है ना भाई। 220 करोड़ कोविड वैक्सीनेशन हेल्थ इंक्लूजन है। देन जन जनधन फाइनेंशियल इंक्लूजन है ये। Then insurance cover financial inclusion है। देन कैश ट्रांसफर फाइनेंशियल कह लो या सोशल सिक्योरिटी इंक्लूजन या सोशल इंक्लूजन कह लो इसको। देन कैश ट्रांसफर ये फाइनेंशियल इंक्लूजन है, है ना। तो आप देखो, आप ये सारे, अब ध्यान से सुनना, मजा आएगा। ये सारी चीज़ों को आप अगर मैं जेंडर या वुमेन के केस में करूं तो डज इट इफेक्ट वुमेन या inclusion of under privilege women in Indian in India, तो क्या ये जो टॉयलेट्स का सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट वुमेन पे है। नंबर टू, उज्ज्वला एनर्जी सबसे ज़्यादा बेनिफिट किसको है? वुमेन को, because primarily she is responsible for cooking. और आज भी ऐसे कई घर हैं जहाँ पे लकड़ी पे खाना बन रहा है, बन रहा मतलब अब तो अब फर्क पड़ गया, लेकिन यह है कि अब बेनिफिट तो वुमेन को ही है ना, है ना। देन जनधन बैंक अकाउंट्स, अब पहले वुमेन को घर में कोई सब्सिडी मिल रही है, कोई पैसा मिल रहा है, तो अल्टीमेटली ज़्यादा कहाँ रहा है? फैमिली में। अब उसके अपने अकाउंट में आ रहा है, कार्ड उसके पास है, है ना, उससे कार्ड निकलवाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। <laughs> मजाक कर रहा हूँ, थोड़ा सा हंसना हंसना चाहिए बड़ा, क्या जान लो। <laughs> नहीं जरूरत भी क्या है, मतलब ये आपका राइट थोड़ी है, उसकी मर्जी है ना। आपको नहीं जी तुम्हारे को पैसे आए तो मेरे हैं, ये थोड़ी होता है। अब अंडर द जस्ट वो जो है अपना किसान निधि योजना है, उसके अंदर जैसे वुमेन के ओनरशिप है, उसके अकाउंट में पैसे आ रहे हैं, अब शी इज एम्पावर्ड कि मेरे पास आए हैं, हैं, है ना। देन आप देखो इसमें ये जो इंश्योरेंस कवर है, इस पर वुमेन को सीधा बेनिफिट। तो वुमेन्स हेल्थ वाज इग्नोर्ड, जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है it percolates to demographic, food, economic, educational, health, हर तरह की डिस्क्रिमिनेशन के अंदर ये रिफ्लेक्ट हो रही थी। तो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन कहते हैं हम जिसको, या लोअर स्टेटस ऑफ वुमेन जो हम कहते हैं, तो it percolates to every aspect, isn't it. जब हम कहते हैं पीएम सुरक्षा बीमा योजना और पीएम जीवन ज्योति योजना, इसमें भी बेनिफिट वुमेन को ज़्यादा है comparatively because of the earlier deprivation she has been subjected to. मतलब एक जो स्कीम है बेसिकली, मतलब आप सोचो ना, जो अपना ये है अपना क्या कौन सा है वो हेल्थ इंश्योरेंस, तो आयुष्मान, आयुष्मान से वुमेन एम्पावरमेंट इतनी हुई है बिकॉज नाउ इट्स फ्री। पहले कई छोटी छोटी चीज़ों के लिए वुमेन को, मतलब आप ये है सोसाइटी में हमारी, मैटरनिटी हेल्थ केयर लगा लो आप, और छोटी बीमारियों की ठीक हो जाएगी, ठीक है सही, वुमेन खुद ही नहीं केयर कर रही थी। जहाँ देखो इकोनॉमिक रिसोर्सेज की डेफिशिएंसी है इंडिया में, वहाँ पे मेल प्रेफरेंस है ही। It's a reality which is not right but it is there. अगर आपके पास पैसे की कमी है घर में तो एजुकेशन तो पहले मिलेगी, तो आम है बात, ठीक है ना। अब वुमेन ज़्यादा पढ़ती है, कल मैं डाटा देख रहा था सिविल सर्विसेज का, है ना। अब अगर मतलब वुमेन की जो पार्टिसिपेशन है सिविल सर्विसेज में कितनी है, कितनी लड़कियां पेपर दे रही हैं ग्यारह लाख में से, है पाँच छः लाख, नहीं नहीं नहीं, एक डेढ़ डेढ़ लाख बस, दस परसेंट, दस से बारह परसेंट बस, जबकि वुमेन ज़्यादा पढ़ती है, is more hard working, twenty five thirty percent है, मैं देख रहा था, याद नहीं है मुझे अभी। और सिलेक्शन रेट भी बहुत कम है, दस से पंद्रह परसेंट है, पंद्रह परसेंट है सिलेक्शन रेट सर। ऐसा क्यों? ऐसा कुछ नहीं है। अब कोचिंग के लिए भेजना है, ऐसे प्लस जाना, कोई सेफ्टी इशू तो सेकेंडरी है ना, सेफ्टी इशू क्या रहेगा आजकल यार। हाँ वो तो है। हाँ पूछो पूछो, क्या डाउट है दिग्विजय? पूछ लिया करो, कई बार मैं देखता नहीं चैट पे, परमिशन लेने की लोड़ नहीं है, बस बस क्वेश्चन पूछना हो, क्वेश्चन पूछा फिर बंद कर दिया माइक। हाँ बोलो। हम्म हम्म हम्म। देखिए ये जो सारी जो अमाउंट्स होती हैं they are indicative in nature, ठीक है ना। ये जो बजट एलोकेशंस हैं ये पूरे एक साल के अंदर कम होती रहती हैं, बढ़ती रहती हैं, हेड्स चेंज होते रहते हैं। बात इंटेंशन की है कि हाँ ये हम एरियाज डेवलप करेंगे, ठीक है ना। अब वो कितना करते हैं साल के अंदर फिर आगे पता लगता है। फिर अगले बजट में पॉलिटिकल पार्टीज क्रिटिसाइज करती करती हैं कि तुमने पिछले साल में ये कहा था, क्या किया, इजंट इट। तो अल्टीमेटली क्या है कि जो जो आप कह रहे हो बिल्कुल ठीक कह रहे हो कि अगर ये आउटलाइन करें लेकिन बजट बढ़ाया नहीं, तो बेसिकली यही है कि ऐसे कई सेक्टर्स आपको मिलेंगे जहाँ पे बहुत बातें करी गई हैं लेकिन एक्चुअल में होना कुछ नहीं, होना वही है जो गवर्नमेंट कर रही है।
होना वही है जो चल रहा है। ये बातें एक विजन, ब्रॉडली विजन पोर्ट्रे करने वाली बात है। टूरिज्म का तो सीधा सीधा ये समस्या ये है कि अगर आपने टूरिज्म को लिंक कर दिया मेन स्ट्रीम से, टूरिज्म आ गई। इंडिया में टूरिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इतना स्ट्रांग है तो अल्टीमेटली तो टूरिज्म के अंदर एक ही रोड़ा है, दैट इज इंफ्रास्ट्रक्चर। कि अगर किसी को महाराष्ट्र में औरंगाबाद पहुंचना है तो कैसे पहुंचेगा? अगर औरंगाबाद पहुंचना है तो उसकी जो कनेक्टिविटी है वो क्या है? क्या औरंगाबाद में डायरेक्ट फ्लाइट है? क्या Aurangabad is connected to Mumbai by a high speed train? या मुझे टैक्सी लेके ही मुंबई से औरंगाबाद जाना पड़ेगा? औरंगाबाद पता ना क्या? अजंता केव्स, अजंता एलोरा, और कित-, दुनिया भर का टूरिस्ट आता है वहां पे, और कितना आ सकता है उसका अनलिमिटेड पोटेंशियल है। लेकिन गवर्नमेंट को भी पता है, सबको ये पता है कि it's all about connectivity, but can I afford a airport at Aurangabad direct है? मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, तो कितने टूरिस्ट स्पॉट हैं। अल्टीमेटली देखो, जो हम कहते हैं कि इस टूरिस्ट प्लेस को डेवलप करेंगे नहीं करेंगे, उसमें एक्चुअल स्ट्रेटजीज क्या है? जब मैंने शुरू में बताया कि डेप्थ नहीं है, कि बजट के अंदर डेप्थ कभी भी नहीं होती, कि मोटी मोटी बातें करी होती कि ये हमारे प्रायोरिटी है। अब वो एक साल के अंदर क्या करेंगे, वो स्ट्रेटजीज धीरे धीरे बनती हैं। जैसे अब ये जो होता क्या है कि जैसे ये बजट आ गया, अब टूरिज्म डिपार्टमेंट ने अपने, अ, डिपार्टमेंट, अ, मिनिस्टर ने अपनी अ, रिक्वायरमेंट दे दी। प्रोसेस क्या होता है, रिक्वायरमेंट दे दी कि हम ये करेंगे मोटा मोटा और ये हमारे को पैसे चाहिए। गवर्नमेंट ने उसको रैशनलाइज किया कि इतने नहीं इतने मिल जाएंगे, उसको दे दिया। अब जब पैसे एक बार पास हो जाएंगे बजट के, तब वो डिपार्टमेंट जो है या मिनिस्ट्री है वो काम करना शुरू करेगा उस पर और उसकी डिटेलिंग बनाएगा कि ये पैसा कैसे खर्च होना है। तो वो अ-, अगले एक दो महीने में वो सारा रोड मैप तैयार होगा एक महीने में। तभी ये बजट एक महीना पीछे भी किया गया है। वन ऑफ द रीजन ये भी है कि एक अप्रैल तक काफ़ी काम फिर शुरू हो जाए, नहीं तो मई जून में तो काम शुरू होता है। तो अल्टीमेटली क्या है कि वो बनेगा, फिर वो आगे उस पर पैसा खर्च करेंगे। अब उस प्रोसेस में अगर उनको पैसा ज़्यादा चाहिए तो गवर्नमेंट दे सकती है, ऐसा कोई पत्थर पे लकीर नहीं है कि भाई इस, इस, इस डिपार्टमेंट को इतने पैसे दे दे तो बढ़ाए नहीं जा सकते। ठीक है जी दिग्विजय, ठीक है, ठीक है। तो ये इंक्लूसिव। अब देखिए, अब ये हो गया छोटी सी बात। अब आप इसमें क्या है कि आप जो मैंने आपको ये, अ, डॉक्यूमेंट्स दिए हैं उसके अंदर आप पर्टिकुलर सेक्टर के प्रोविजन तो याद कर ही सकते हो, वो मैंने आपको पहले बता दिया। लेकिन इसमें से मैंने पूरे बजट डॉक्यूमेंट में से मैंने कुछ ऐसी टर्म्स चीज़ें निकाली हैं जिसके ऊपर थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम आपको करना है, या उस लिस्ट को अपने सामने रखना है और हमेशा देखना है कि जब आप इकॉनमी पढ़ रहे हो तो उसकी रिलेटेड जो चीज़ें हैं उस पर ज़्यादा थोड़ा एम्फेसाइज करना, फोकस ज़्यादा करना है। ठीक है ना? जैसे इंडिया एट 100 क्या है बेसिकली, ये शुरू में ही है।
है ना, vision of an empowered economy. Then concept of inclusive development, ये हमने काफ़ी बात कर ली है। देन वंचितों को वीरता, है ना, इसमें वंचित कौन कौन से हैं, क्या है, वो हमने देख लिया थोड़ा सा। एग्री स्टार्टअप्स पे काफ़ी इशू है, तो एग्री स्टार्टअप्स पे मैं क्वेश्चन प्रीलिम में या मेंस में एग्री स्टार्टअप पे आ सकता है, क्योंकि एग्री स्टार्टअप पे is not only in this budget, for the last one year जहाँ पे भी स्टार्टअप की बात हो रही है, government is preferring agri startup. तो एग्री स्टार्टअप पे मैं मेंस में भी और प्रीलिम में भी दोनों में क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। Not only in this budget की बजट में एग्री स्टार्टअप के लिए क्या किया गया है, कुछ नहीं किया गया, करेंगे पता नहीं करेंगे क्या करेंगे। Agri startup as a topic जो हम जनरली जब इकोनॉमी करते हैं तब हम एग्री स्टार्टअप इतनी डिटेल में कोई भी नहीं कराता, क्योंकि बिल्कुल रिसेंट चीज़ है। तो एग्री स्टार्टअप के ऊपर अपना एक नोट बना लेना है। आप जब भी स्पेशल काम करने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप समझ लो आपके लिए फोकस एरिया है, ये प्रीलिम में क्वेश्चन आ सकता है, ये आपके एंड पे काम करने वाली बात है कि कोई भी ऐसे आर्टिकल आया अभी पे जैसे करंट अफेयर में आ गया, एग्रीकल्चर में, है ना, एग्री स्टार्टअप पे आ गया, उसका नोट कर लिया कि ये चेंजेस है और ये प्रोविजन है एग्री स्टार्टअप के लिए, ये इसके बेनिफिट होंगे एग्री स्टार्टअप्स में, कौन कौन से की एरियाज हैं एग्री स्टार्टअप्स में, कहाँ इनोवेशन इज डिजायर्ड या किस तरह के एग्री स्टार्टअप्स हुए हुए हैं, है ना। फिर ये श्री अन्ना, मिलेट, मिलेट्स क्या होते हैं, अब ये इनडायरेक्ट है, इनडायरेक्ट एरिया। अब मिलेट के बारे में उन्होंने कहा है श्री अन्ना है, ये सारे अन्ना है, है ना, कहा है ये अन्न मेंशन कर दिए भैया, ये ज्वार है, रागी है, बाजरा है, कुट्टू है, रामदाना है, कांगरी है, कुटकी है, कुक, है ना, चीना फलान ढमाका, है ना। तो ये क्या है बेसिकली मिलेट्स हैं सारे, है ना, कोर्स सीरियल्स जिसे मोटा अनाज कह देते हैं, छोटा दाना बड़ा दाना, है ना, कहीं पे भी आ जाए, ज्योग्राफी में आएगा ये तो, हाँ। लेकिन मिलेट्स पे आप थोड़ा सा ज़्यादा, जनरली मिलेट्स हम छोड़ते नहीं, कम कम नहीं करते, हम राइस वीट शुगर केन इस पे लगे रहते हैं। अब अगर बजट में मिलेट्स पे इतना ज़्यादा स्ट्रेस दिया है और जो year of budget millets, international year of millets है, और गवर्नमेंट ने अब तो बजट के अंदर मिलेट पे एम्फेसाइज किया जा रहा है, तो इसका मतलब क्या है, ये हमारे लिए की एरिया है। तो चाहे ज्योग्राफी में मिलेट हम जब करेंगे तब भी डिटेल में करेंगे, है ना। और मिलेट का जो थ्योरी है कि कोर्स सीरियल्स कौन कौन से होते हैं, छोटा दाना बड़ा दाना, small grain big grain, small grain कौन कौन से मिलेट है, बिग ग्रेन कौन, लिखते जाओ, लिख लो साथ साथ में, वहाँ जब कर लेना फिर ना, बिग ग्रेन मिलेट कौन से हैं, स्मॉल ग्रेन कौन से हैं, ये क्वेश्चन प्रीलिम में आ जाए। अब आपको जी तो जो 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 डीप आ गया, ये डीप नहीं आ गया, ये करना आपको, ये कंसेप्ट ऑफ मिलेट का पार्ट है कि मिलेट क्या होता है, कोर्स सीरियल, इसे मोटा अनाज कह देते हैं, कोर्स सीरियल होता है, होता है ना, दो तरह का होता है ये, छोटा दाना और बड़ा दाना, स्मॉल ग्रेन और बिग ग्रेन। स्मॉल ग्रेन कौन कौन से हैं, बिग ग्रेन कौन कौन से हैं, ठीक है। नंबर फोर, इसके अंदर क्या करोगे मिलेट के अंदर, किस रीजन के अंदर कौन सा मिलेट प्रोमिनेंट है।
किस रीजन के अंदर कौन सा मिलेट प्रोमिनेंट है। हाँ, रीजनल, आप चार स्टेट्स दे दें और चार मिलेट्स दे दें, करो मैच। अब कोई लिख के आ जाए हरियाणा में रागी होती है, कोई बात भी नहीं, रागी कर्नाटका में होती है, और हरियाणा में कौन सा मिलेट चलता है? बाजरा। समझ गए? In terms of production figures देखने हैं आप। अब ये मिलेट पे क्वेश्चन अगर आ जाए पेपर में तो मैं ये कह सकता हूँ कि कहीं ना कहीं ये इन्फ्लुएंस्ड बाय बजट हो सकता है, अदरवाइज तो वैसे भी आ सकता है, लेकिन मैं थोड़ा सा इसको फोकस करके कर लूंगा। That is what UPSC preparation is. Apart from the जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बेसिस पे मैंने आपको फोकस चार्ट दिया है कि ये टॉपिक्स फोकस्ड एरियाज है, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन पेपर में आ रहे हैं। Apart from that this is our second thing कि ये, ये, ये सब टॉपिक्स आगे फोकस कर सकते हो आप। <coughs> देन सहकार से कोऑपरेटिव के अंदर अगेन बहुत स्ट्रेस है इस बजट में, कोऑपरेटिव्स पे। मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन जब से बनी है <coughs> तो कोऑपरेटिव्स पे स्ट्रेस बहुत है, कोऑपरेटिव सेक्टर। अब आपको क्यों गवर्नमेंट कर रही है, क्या नहीं कर रही, बड़ी बातें हैं, है ना। थ्योरेटिकल लेवल पे गवर्नमेंट क्या कर रही है, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन बना दिया, पहले नहीं था ये, है ना। तो नेशनल लेवल पे कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूशन बहुत ज़्यादा नहीं थे पहले, because cooperation is a state subject, और हर स्टेट का अपना एक कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट है। हम्म? अगर प्रीलिम में भी देखें तो कोऑपरेटिव पे बहुत रेयरली क्वेश्चन कभी आया है, लेकिन इस बार अब हम कोऑपरेटिव को एक फोकस एरिया बनाएंगे और कोऑपरेटिव जरूर हम करके जाएंगे। 1904 से स्टार्ट करके 1912, government of India act 1935, government of India act 1947, cooperative societies नहीं, डिफरेंट स्टेट्स के अंदर कोऑपरेटिव सोसाइटीज बन गई, ठीक है ना। स्टेट स्पॉन्सर्ड कितनी तरह की कोऑपरेटिव्स होती हैं, in terms of prominent cooperatives India में कौन कौन सी हैं, डेयरी कोऑपरेटिव्स हो गया, पैक्स हो गए, प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज, ये कोऑपरेटिव स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है ना। अभी सोशियोलॉजी में मैंने लेक्चर दिया है कोऑपरेटिव पे एक, अगर चाहो तो आई कैन शेयर दैट, है ना, उससे आपको सारा कोऑपरेटिव सब क्लियर हो जाएगा कि है क्या स्ट्रक्चर बेसिकली, है ना, है ना। तो वो अगर कहो तो मैं शेयर कर दूंगा, कोई चक्कर नहीं। कोऑपरेटिव्स के ऊपर आधे पौने घंटे का है, उससे एटलीस्ट आइडिया हो जाएगा, क्योंकि जनरल स्टडीज़ में कोऑपरेटिव डिटेल में नहीं कराया जाता ना। अगर ये कराने बैठ गए फिर तो यार जनरल स्टडीज़ मतलब इकॉनमी 3 महीने में होगी। लेकिन हमारा अब ये बजट के अकॉर्डिंग फोकस एरिया बन गया, कोऑपरेटिव पे क्वेश्चन आ सकता है पेपर में। तो गवर्नमेंट क्या इन्फेसाइज कर रही है, मोटी सी बात वैसे, जैसे मैंने कोऑपरेटिव्स का निकाला था, ये देखो जो पहले लिए हैं कोऑपरेटिव का एक तो मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन बन गई, ठीक है ना। Then computerization of 63,000 PACS, primary agriculture credit societies PACS, इनकी कंप्यूटराइजेशन हो रही है। पहले ये कंप्यूटराइजेशन इसी रजिस्टर पे मेंटेन करते थे सारा। देन इन कंट्रेशन बायलॉज जो है, मॉडल बायलॉज पैक्स के बनाए। अब मॉडल बायलॉज में क्या है, हर सोसाइटी एक ना कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट है जिसके अंदर ये सोसाइटी बनाई जाती है, है ना। इसमें एक मेंबर होते हैं, जैसे एक हम, it's just like a private limited company but a cooperative society which is regulated by cooperative societies act. जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है it is regulated by companies act. ये भी एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है जो बनाई जाती है और इसके बायलॉज होते हैं विच डिफाइंस कि ये सोसाइटी क्या क्या करेगी। तो अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक मॉडल बायलॉज दिए हैं जिसके थ्रू जो सोसाइटीज है they will be able to act as multipurpose cooperative society. अभी क्या है कि cooperative society specific function perform करती हैं, लाइक क्रेडिट। अगर क्रेडिट कर रही है तो वो सिर्फ क्रेडिट ही देगी, क्रॉप लोन देगी। अगर वो हाउसिंग कोऑपरेटिव है तो वो क्या घर बनाएगी। अगर मार्केटिंग कोऑपरेटिव है तो वो सिर्फ क्रॉप की स्टोरेज करेगी और उसको बेचने का प्रबंध करेगी या प्रोडक्ट्स बनाएगी उसके बेसिस। अगर थ्रिफ्ट एंड क्रेडिट सोसाइटीज है तो वो स्मॉल सेविंग्स के लिए है कि लोग अपना अपना स्मॉल सेविंग का बचत वहाँ पैसा लगेंगे और उसके बेसिस पे सोसाइटी आपको कुछ रिटर्न देगी। ऐसे बहुत सारी डेयरी कोऑपरेटिव्स है तो किसके लिए? तो अब ये model bylaws government of India बना रहे हैं, इसके बेसिस पे मल्टीपर्पज आप कर सकते हो। एंड इन बायलॉज के अंदर कोऑपरेटिव्स को गवर्नमेंट के कंट्रोल से बाहर करने की तैयारी है। Now cooperatives will be working as independent business organisation rather than being a part of government. अभी क्या सारा जो कोऑपरेटिव स्ट्रक्चर है वो under the control of government है, अपार्ट फ्रॉम डेयरी कोऑपरेटिव जो अब सेल्फ स्टाइल्ड अपने आप में एक इंडिपेंडेंट बिजनेस है, लेकिन लीगल टर्म्स में तो अभी भी गवर्नमेंट के अंडर है, गवर्नमेंट का इंटरवेंशन है उसके अंदर, लेकिन अभी गवर्नमेंट से कुछ ले नहीं रहे वो, तो इसलिए गवर्नमेंट वो दे डोंट। तो पहले मॉडल सोसाइटीज एक्ट आया था जिसके अंदर ऑप्शन दी गई थी लोगों को कि you can either register yourself in the state cooperative act और you can get yourself register under model cooperative societies act. उसके अंदर बेसिकली ऑडिटिंग होती है कि गवर्नमेंट के हाथ में क्या होती है कि सोसाइटी की सोसाइटीज के अंदर ऑडिट करने की पावर होती है। गवर्नमेंट ऑफिसर होगा, assistant registrar cooperative societies, inspector cooperative societies, वो जाएगा सोसाइटी में और ऑडिट कर सकता है सारे बुक्स की, वहाँ पावर ड्रॉ होती है उससे। वो ऑडिट की पावर क्यों थी? क्योंकि सरकार का पैसा आ रहा था, तो सरकार का जहाँ पैसा आ गया वहाँ ऑडिट तो होगा ही। अगर कोई सोसाइटी सरकार से पैसा नहीं ले रही तो ऑडिट किस बात का? तब फिर वो इंटरनल ऑडिट होता है कि भाई अपने आप ऑडिट करो आप, जैसे हम करते हैं, प्राइवेट कंपनी है, I am not taking money from the government, तो मेरा अपना सीए है वो ऑडिट करके रिपोर्ट सबमिट कर देता है। लेकिन गवर्नमेंट अगर ऑडिट मेरा कराए तो बात अलग है।
जैसे अभी अदानी के केस में क्या हो रहा है, अब वो कंपनीज हैं अपना ऑडिट खुद करेंगी, लेकिन अब लोकसभा के अंदर हंगामा ये मच रहा है कि आप ऑडिट कराओ। तो गवर्नमेंट के पास पावर है ये, किसी भी कंपनीज एक्ट के अंदर अगर चाहे, अगर कोई ऐसा एक्सीजेंसी आ जाए तो गवर्नमेंट ऑडिट उसका करा सकती है जहां बहुत लोगों का पैसा इन्वॉल्व हो, in the case of limited companies, तो चाहे तो गवर्नमेंट ऑडिट करा सकती है। सारे बिजनेसेस को लपेट लिया ना, अब बैंक बीच में आया, एसबीआई बीच में आ गया, एलआईसी बीच में आ गया, और लोगों का पैसा बीच में आ गया, ठीक है ना, और कंपनीज भी बीच में आ गई ना सारी, तो वो एक डिमांड है, चलो छोड़ो, ठीक है ना। एक बात है इस करके कोऑपरेटिव्स को अच्छे से आपने फोकस एरिया करना है। ये सारे मैंने यहाँ पे ना जो सारे इनिशिएटिव्स हैं कोऑपरेटिव के लिए लिखे हुए हैं, सारे टैक्स चेंजेस भी। ये बिल्कुल क्वेश्चन दो तीन आपके बन रहे हैं प्री में, मुझे दिख रहे हैं चलते फिरते प्री में। क्या ठीक है, वो तो आ ही सकता है, चाहे पॉलिटी में। हाँ बिल्कुल, वो तो कोऑपरेटिव का सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है कहीं पे भी। मैं तो सोशियोलॉजी में क्वेश्चन बना सकता हूँ कोऑपरेटिव, और है लोकल लेवल पे। देन श्री अन्ना हो गया, सहकार हो गया। नेक्स्ट इज ये कैपिटल इन्वेस्टमेंट ट्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन एक प्रीलिम में या मेंस में बनता है, ये मेंस में ज़्यादा बनता है कि जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है उसकी इंपॉर्टेंस। जैसे लास्ट ईयर सात लाख करोड़ की कैपिटल इन्वेस्टमेंट थी, इस बार ग्यारह लाख करोड़ की इन्वेस्टेड है। तो role of capital investment in the economy, revenue versus capital investment है ना, और सोर्सिंग कैपिटल इन्वेस्टमेंट की वो कैपिटल इन्वेस्टमेंट का पैसा कहाँ से आना है और कैसे कैपिटल इन्वेस्टमेंट इकोनॉमी को अफेक्ट करती है, ये आप नॉर्मली इकोनॉमी में करती है। कैपिटल एक्सपेंडिचर कह लो आप उसको, कैपिटल इन्वेस्टमेंट। और सोर्स ऑफ कैपिटल इन्वेस्टमेंट क्या है, पब्लिक एंड प्राइवेट, गवर्नमेंट कितना इन्वेस्ट कर रही है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कितना इन्वेस्ट हो रहा है। Then harmonise master list of infrastructure की बात हो रही है इस बजट में। तो इंफ्रास्ट्रक्चर एक की एरिया है डेफिनेटली इस बजट में, वो लास्ट ईयर भी था और पिछले पाँच छः सालों से इंफ्रास्ट्रक्चर तो बज ही रहा है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो आप करके ही जाते हो, और इंफ्रास्ट्रक्चर पे देखो हर बार एनर्जी पे आ, कोई ना कोई ट्रांसपोर्ट पे किसी भी फॉर्म में एक आधा क्वेश्चन पेपर में आ ही रहा है, चाहे वो ज्योग्राफी वाले एरिया में डाल दें, चाहे वो इकोनॉमी वाले एरिया में डाल दें। Infrastructure is one of our core area, और मेंस में हर बार इंफ्रास्ट्रक्चर पे एक क्वेश्चन पक्का ही पक्का है। तो जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है बात, वो तो आप एक कन्वेंशनल हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है ना, लेकिन आपको ये देख लेना कि harmonise master list of infrastructure क्या है ये, और इसके ऊपर अगर प्रीलिम में डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाए। देन रीजनल कनेक्टिविटी इशू, अब ये रीजनल कनेक्टिविटी इशू जो है ये एक जो अपना transport infrastructure as a whole.
को लेके एक मेंस में क्वेश्चन आपका बनता है, प्रीलिम में कोई ऐसी बात नहीं है। जैसे अभी इनलैंड वाटरवेज प्रमोट कर रही है गवर्नमेंट, रोड्स जो एक्सप्रेसवेज बन रहे हैं, अगर दिल्ली की बात ही कर ली जाए तो जो ईस्टर्न एक्सप्रेसवे है, वेस्टर्न एक्सप्रेसवे है, जो देहरादून का बना है, है ना, या जो ये जो जीटी रोड है 44 है वो मॉडर्नाइज हो रहा है, तो it is phenomenal, infrastructure on road is phenomenal. फिर वो उड़ान स्कीम के अंदर एयरपोर्ट्स हैं, तो वही बात, और रेलवेज के अंदर जो ये प्राइवेटाइजेशन चल रही है रेलवेज में, है ना, है ना, या फिर मॉडर्न जो अपकमिंग जो कनेक्टिविटी थिंग्स हैं लाइक हाइपरलूप, आने वाले टाइम में हाइपरलूप का हम ट्रेंड कर पाएंगे या तो नहीं कर पाएंगे, वो फ्यूचरिस्टिक हो गए। तो रीजनल कनेक्टिविटी को आप एक इंटीग्रेटेड फॉर्म में कि कैसे गवर्नमेंट देख रही है कि वेर एवर पॉसिबल जो इंफ्रास्ट्रक्चर किसी रीजन में डेवलप हो सकता है वो हमें डेवलप करना है, उसको हार्नेस करना है। जैसे आप नॉर्थ ईस्ट में चले जाओ, there is a huge potential for inland waterways on Brahmaputra या इट्स ट्रिब्यूटरीज। वहाँ सड़कें बनाएं, अगर हम इनलैंड वाटरवेज बना दें तो it's very less costly, it's very cheap mode of transportation, है ना। और इनलैंड वाटरवेज जो इंडिया में हाईली अंडर डेवलप्ड है, मैं ये सोच रहा हूँ कि कहीं ना कहीं रीजनल कनेक्टिविटी का ज़्यादा है तो इनलैंड वाटरवेज, एविएशन वाला है, ट्रांसपोर्टेशन, रेलवेज, इस पर कोई भी क्वेश्चन पेपर में आपको आ सकता है। ये तो वैसे भी कन्वेंशनल एरिया हमारा, लेकिन जब मेंस, हाँ जी पूछिए पूछिए पूछिए। नहीं नहीं नहीं, ये रीजनल कनेक्टिविटी कह लो आप इसको, बट ये तो एक तरह से मॉडर्नाइजेशन ऑफ रेलवेज में है। This will be part of modernisation of railways अगर मैं देखूं तो, है ना। कनेक्टिविटी तो बढ़ ही रही है डेफिनेटली कि अभी आपका टाइम कम हो रहा है, लेकिन जब मैं रीजनल कनेक्टिविटी की बात करता हूं तो I am talking in terms of those areas which are not adequately connected. अभी जो वंदे भारत ट्रेन है वो ऐसे स्टेशन के बीच में रन की जा रही हैं जहां पे ऑलरेडी बहुत अच्छी कनेक्शन है। देखो ना, देखो अब सपोज वंदे भारत है in North India from this Chandigarh to Delhi to Chandigarh, ये तो हो गया एक बिजी रूट है, लेकिन उन्होंने क्या किया, चंडी दिल्ली टू चंडीगढ़, चंडीगढ़ टू ऊना कर दिया। अब Una was not very well connected, उसको हिमाचल को कनेक्ट कर दिया। अभी रीजनल कनेक्टिविटी का एंगल यहाँ आ गया कि उस ट्रेन को वो वंदे भारत को ऊना ले गए, चाहे वो फाइनेंशियली उस, उस एरिया के लिए वायबल है या नहीं है, लेकिन उसको ऊना ले गए। ऊना में क्या किया, फिर हिमाचल कनेक्ट कर दिया उसके साथ। अब एक तरह से ये बात हो गई कि जो हिमाचल है that is connected to Delhi by Vande Bharat. वो अलग बात है, वो ऊना से है, पहले बंदे को ऊना आना पड़ेगा।
लेकिन किताबों में तो वही आएगा ना, हिमाचल कनेक्टेड बाय वंदे भारत। ऊना कहाँ से हिमाचल हो गया, एक बात है, लेकिन करे भी क्या। और अब रीजनल कनेक्टिविटी की बात करें, ध्यान से सुनना, अब रीजनल कनेक्टिविटी की बात करें तो जम्मू से श्रीनगर जो हाईवे बन रहा है, मैसिव टनल्स, या अटल, अटल टनल बना दी, रीजनल कनेक्टिविटी है वो, ये आपने कनेक्ट ही कर दिया बंदे को। या जो ये from Chandigarh to Manali road बन रही है, massive road, massive infrastructure, massive huge investment. अब ये एक आरटीएल, मेन आरटीएल रूट्स बन रहे हैं, अगर आप एक लार्जर पर्सपेक्टिव में सोचो। अब आप चंडीगढ़ से आपने जम्मू जाना है, पता भी नहीं लगता, बाय रोड जाओ तो entire up till Jammu is national highway, expressway है, कहीं रुकने रखने का मतलब ही कोई नहीं, सारे टाउन्स आर बाईपास, कहीं जाओगे नहीं आप इन बिटवीन, सीधा जम्मू जाके रुकोगे। लुधियाना से जलंधर जो भी टाउन्स बीच में आते हैं सब बाईपास, चाहे पठानकोट है चाहे कोई भी है, कोई मतलब ही कोई नहीं। थोड़ा सा आपको ब्रॉडर माइंड रख के आप सोचोगे तो कोई भी इनिशिएटिव रीजनल कनेक्टिविटी का एंगल बन सकता है, लेकिन प्राइमरीली फोकस में हमने क्या रखना है कि connecting those areas which are left out, which are not still connected properly by all weather या ऑल रोड। ठीक है जी। फिर, फिर urban infrastructure development fund propose किया गया बनाने के लिए। आर आई डी एफ तो पहले था, rural infrastructure development fund which is highly successful, which has been highly successful for last thirty thirty five years, R I D F under NABARD, ये आपको मालूम है, पढ़ा हुआ है आपने। लेकिन उसी की तर्ज पे एक अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड बनाया। तो यू आई डी एफ का कोई प्रीलिम में क्वेश्चन आ जाए या मेंस में आ जाए अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर का। देन, अ, ये ए आई पे, अब इस बजट में ए आई पे एम्फेसिस है, एम्फेसिस का एक की एरिया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, तो artificial intelligence science and tech में क्वेश्चन आपका बन सकता है, प्रीलिम में भी मेंस में भी। अब ऐसे ही हमें एरियाज निकालने पड़ते हैं प्रीलिम के लिए, जब हम तैयारी करते हैं ना तो ज़िंदगी बोर हो जाती है, है ना, ज़िंदगी बोर हो जाती है। तो आपकी लाइफ में चार्म लाने का तरीका ये कि आपको टारगेट मिल गया नहीं कि अब ये दस बारह एरिया मिल गए, इस पर काम करेंगे, नहीं तो वही चेपे जाओ, वही पढ़ते रहो। तो थोड़ा सा अपने आप को एक अंदर से एम्पावरमेंट भी आती है, कॉन्फिडेंस भी आता है कि माई आई एम इम्प्रूविंग, है नहीं, आई एम इम्प्रूविंग, या मैंने कुछ नया किया सिविल सर्विसेज के लिए, अपनी तरफ से एक एफर्ट लगता है। तो अब अपनी तरफ से एफर्ट के ये कोर टॉपिक्स हैं आपके, एआई पे भी करना है काम। Then national data governance policy, इस पे निकालो, इस पे छोटा सा राइटअप तैयार करो, अपने फैक्ट्स तैयार करो, फैक्ट शीट तैयार करो।
Then reconciliation and updating of identity. अब इसमें जो रोल ऑफ पैन है या जो आइडेंटिटी डाटाबेस ये बना रहे हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा एक इनिशिएटिव है जो चल रहा है पहले से, कि समहाउ हम जो ये डुप्लीकेशन ऑफ जो आइडेंटिटीज़ हैं कि हर बार देनी पड़ती है, या अब एक बंदे के पाँच पाँच छः छः कार्ड हो गए, आधार भी हो गया, पैन भी हो गया, फलाना ढिमक्का, पासपोर्ट, ये है वह है ना, बंदा रखते रखते मर जाए, है ना। तो उसके लिए डिजिटल डिजी लॉकर पहले क्रिएट किया गया। अब कहीं ना कहीं प्रोसेस ये चल रहा है लीगलाइजेशन का कि आप पैन को एक, एक यूनिफॉर्म सोर्स ऑफ आइडेंटिटी बना दो, जिनके पास पैन कार्ड है, तो वो उस तरफ से आइडेंटिटी को स्ट्रीमलाइन करने का तरीका है कि आपको बार बार वही डॉक्यूमेंट सबमिट ना करने पड़े। ये बहुत पहले से डिमांड है, लेकिन in a country like India it was difficult because we have massive population. 140 crore के लिए कुछ भी करना अपने आप में चैलेंज है एक, ठीक है ना। अब वही मुद्दा अटका पड़ा, सिटीजनशिप कार्ड देना है अगर, अब कार्ड, अब आधार कार्ड भी है, अब सिटीजन कार्ड भी दे दें तो तुक नहीं बनती बात की। There are so many countries which issue citizenship card, लेकिन अगर आधार कार्ड है, अब आधार कार्ड में क्या प्रॉब्लम है कि कई ऐसे लोगों के पास आधार कार्ड है जो सिटीजन एक्चुअल में नहीं है, ठीक है ना। तो उसके बाद सस्टेनेबिलिटी है, ग्रीन ग्रोथ, ये बजट के अंदर है। ग्रीन ग्रोथ के ऊपर आपका प्रीलिम में या मेंस में क्वेश्चन है। देन अमृत धरोहर है और wetlands and all those conservation के लिए, है ना, वैरायटी ऑफ चीज़ कंजर्वेशन इनिशिएटिव्स के लिए, ये कोऑपरेटिव का मैंने किया। तो ये इनडायरेक्ट चीज़ें हैं जो सारे बजट के अंदर आपको दिखाई देती हैं, ठीक है ना, जो आपको फोकस एरिया आप कर सकते हो जिसमें प्री में इनडायरेक्ट क्वेश्चन आ सकते हैं। तो लिस्ट बन जाएगी आपके पास एक, जिसके ऊपर आप पढ़ते हुए ध्यान रख सकते हो कि हाँ ये एरिया बजट में हाईलाइटेड है और इस पर प्रीलिम में भी क्वेश्चन आ सकता है और मेंस में भी आ सकता है, और कैसे कुछ चीज़ों को मेंस में यूज करना है मैंने आपको वो बताया। अपार्ट फ्रॉम दैट किसी भी सेक्शन के एग्रीकल्चर के लिए क्या बजट में सजेस्टेड है वो मैंने आपको डॉक्यूमेंट दे दिया है, ठीक है ना, या उसके लिए आप कोई भी और लेक्चर किसी का भी सुन सकते हो, बट मेरे में पेशेंस नहीं है वो कराने की, नहीं मेरा लेवल है वो कराने का, है ना, तो ना आना है क्वेश्चन वो, और वो आप अपने हाथ से देखो खुद करोगे ना तब ज़्यादा याद रहेगा, जहाँ तक मुझे लगता है। ये तो चीज़ें याद ही नहीं रहती। अपने हाथ से एक बैठ के एक दो पेजों पे पूरा बजट बना दोगे कि भैया छोटा छोटा लिख के कि यार ये सात एरिया लिख दिए छोटे से, अच्छा इसके लिए इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए एग्रीकल्चर के अंदर ये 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 ये, बस वही याद रह जाएंगे पेपर में, तो अपने हाथ से करोगे। तो अपना ज़रूर नोट्स आपने बनाने हैं, और फोकस एरियाज इनडायरेक्ट जो है जिसके ऊपर इनडायरेक्टली क्वेश्चन पेपर में आ सकता है उनको आपने उस पर काम करना है while you study specific section, ठीक है। सो दिस वाज ओके, कर देंगे, कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए, any question you wish to ask?
ठीक है। ऑनलाइन पूछना किसी ने क्वेश्चन? वो भी मैं डॉक्यूमेंट बना के दूंगा आपको, बन रहा है वो, है ना। बहुत ज़्यादा घुसना नहीं है यार। देखो इकोनॉमिक सर्वे आपको बताया मैंने कि अगर आप करने बैठ जाओ इकोनॉमिक सर्वे आपके पाँच सात दिन ले जाएगा। और एक मैड रश है यार, मन से सोचो पहले तो, एज अ एम्पावर्ड एस्पिरेंट सोचो कि मुझे इसमें से क्या पढ़ना है। लोगों बंदर नहीं बनना। ये सोशल मीडिया ने सब एस्पिरेंट्स को बंदर बना के रख दिया है, गधा भी नहीं। गधा तो फिर भी ठीक है, गधा तो फिर भी ठीक है कि भाई मैंने कह दिया ये कर ले, उसने कर लिया, मतलब गधे बन गया आप। नहीं कि नहीं कर लिया ठीक है, वो भी ठीक है यूपीएससी में, लेकिन बंदर नहीं बनना चाहिए कि दूसरा कर रहा मैं भी कर लूँ, ये तो सुसाइड है, ये तो सुसाइड है। आप या तो घोड़े बनो या गधे बनो, और दोनों कॉम्बिनेशन बन जाओ। क्या होता है वो? खच्चर। <laughs> तो दोनों कॉम्बिनेशन बन जाओ आप चाहे।